हेलो डियर स्टुडेंट्स, मैसल अनिल चोधरी, टीम जुलोजी, CLC सीकर, आज हम बेटा डिसकस करने जा रहे हैं, हमारे पार्ट टेस्ट या डाइमन टेस्ट स्री जो है, उसका पार्ट टेस्ट नमबर फाइफ, जिसमें मैं आपको जुलोजी वाला सेक्शन अभी डिसकस क लिए, जो पाउच मैमल्स है, जो सिसुदानी स्तंदारी हैं, वो केवल ऑस्ट्रेलिया में ही पाये जाते हैं, ऐसा क्यों है, तो पहला पूर्ट जे रखा है, due to lake of placental mammals, placental mammals जो है, उनकी कमी के कारण, जी, due to continental drift, पाउच मैमल्स इन ऑस्ट्रेलिया सर्वाइब, देखी महादीपी विचलन के फलसरूप क्या हुआ, कि जो पाउच मैमल्स थे, शिसुदानी स्तंदारी जो थे, वो ज्यादा अची तरीके से विक्षित हो पाए, ज्यादा अची तरीके से क्या हो पाए, of competition from any other mammals, उनका जो था, वो अन्य स्तंदारियों से परतिस परदा नहीं थी, हाँ, continental drift के कारण ऐसा हुआ था, महादी पे विचलन के कारण ऐसा हुआ था, कि वहाँ पर उस, शिसुदानी स्तंदारी की जो है, वो अन्य स्तंदारियों के साथ में जो है, वो परतिस परदा नह कि यहाँ पर options जो है, वो एक से ज्यादा सही है, क्योंकि यह भी सही, यह भी सही, तो pouch mammals के बारे में बात हो रही है न, तो pouch mammals actually तभी ज्यादा Australia में है, क्योंकि एक तो competition नहीं था, और दूसरा continental drift की वज़े से ऐसा देखा गया था, next question, all the following are correct about genetic drift, except, सारे के सारे ही जो कतन है वो सही है, continental drift के बारे में किसी एक को छोड़ कर, so genetic drift also call as sea wall right effect is more likely to occur in small population, देखे बेटा, genetic drift जो होता है, वो पहली बात तो small population, यानि चोटी population जो होता है, उस चोटी population में हमें देखने को मिलता है, genetic drift का मतलब यह है, कि population जो है, उसे यदा-कदा, कुछ जीवधारी जो है, या फिर कुछ gene जो है, उनका निकल कर चले जाना, स्टेट्मेंट यह सही कहता है हमें, if changes in gene frequency occurs by chance, is called genetic drift, कभी कबार अगर gene frequency में change आता है, तो उसे क्या हम genetic drift कहते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, अगर gene frequency में अचानक change आते हैं, तो उसकी वज़े से जो है, वो genetic drift होता है, statement यह भी correct है, to ramification of genetic drift, our bottleneck effect and founder effect, बिल्कुल बेटा, हम दो effect पढ़ते हैं, hardy win work principle को जब discuss करते हैं, तो वहाँ पर genetic drift जो है, उसके दो example या दो गटनाएं हमें महाँ देखने को मिलती है, बोटलनेक effect और दूसरा founder effect, यह भी statement बिल्कुल correct है, genetic drift is a directional factor, जी नहीं, directional factor नहीं होता ही, यह direction less factor होता है, यह direction less factor होता है, क्योंकि देखे, genetic drift जो है, वो यदा कदा अचानक से आने वाले परिवर्तन की वज़े से होता है, और आप जानते हैं, अचानक से आने वाले परिवर्तन किसी भी direction में हो सकते हैं, किसी एक particular direction में हमें देखने को नहीं मिलते हैं so किसको छोड़ कर बाकि सारे सही है तो fourth option जो बेटा उसको छोड़ कर बाकि सारे option जो ही यहाँ पर correct हमें देखने को मिलते हैं next question देखें जर Hugo Devere is based on his work जो Devere is था बेटा उन्होंने mutation के बारे में बात की थी उन्होंने काम किया था इवनिंग प्राइम रोज पर brought forth the idea of mutation जो की उत्परिवर्दन का जो है एक सिद्दान्त ये एक idea सामने लेकर आए mutation है random and directionless जैसा कि हम जानते हैं कि mutation जो होते हैं वो random होते हैं और directionless होते हैं वाइल डार्वीनियन वेरियेशन जबकि डार्वीन वेरियेशन की बात करें तो डार्वीन वेरियेशन छोटी होती है एंड डारेक्शनल होती है evolution for Darwin was gradual वाइल डिवरीज बिलीव large mutation cause speciation and hence call it saltation तो ध्यान दीजेगा बेटा उन्होंने काम किया था protection देखने को मिल है उसके बाद हें next जो है ओप्षन में Garden P देखने को मिल रहा है तो यह incorrect हो गया इनीग प्राइम रोग स्था है तो सेकेंड और सॉप्षम दोनों कटगाम और अमबरмотри those को डेकquet है direction less होना चाहिए directional दे रखा कट गया यहाँ पर तो यहाँ पर आता है direction less next डी के अगर हम बात करते हैं sorry C की हम बात करते हैं so variation darwin के variation छोटी और directional थी बिलकुल छोटी और directional थी or mutation cause speciation and hence cold saltation इसे saltation कहा गया option number जो है वो fourth विलकुल correct बयटता है बैटा इस पूरे के पूरे जो है एक paragraph को fill करवाए गया आपसे आपर में भी आप जो है वो अच्छी तरीके से cover कर पाए होगे next question में क्या दिया गया है कि true or false यानि कुछ statements हमारे सामने हैं उन statements में से हमें true or false के बारे में बात करनी है तो जरा देखें जरा कौन कौन से statements क्या कहते हैं हमें choose the correct statement with respect origin of life भी जीवन की उत्पती के संदरब में हमें बात करनी है आपर सही बताना है universe is almost 2.5 billion year old जी नहीं वो तो 20 billion year old है तो first statement कट गया बेटा अर्थवाज found up almost 3.5 billion years back जी नहीं वो तो 4 billion years back का बात था गलत हो गया life appeared 200 million years after the formation of earth ये भी गलत बात है ओपेरिन और हेल्डेन प्रपोस्ट देट the first life could have come from pre-existing non-living organic molecule that is RNA and protein ये हम जानते हैं ठीक है क्या कि RNA और प्रोटीन जो थे उनके बारे में उन्होंने क्या बता इन्होंने एक experiment कंड़क्ट किया जिसे ओपेरिन हेल्डेन थोरी हम कहते हैं जिसमें हम पढ़कर आते हैं उसमें बताया जाता है कि first life जो है वो पहले से विद्देमान जो non-living organic molecules like RNA and proteins उन RNA और प्रोटीन से जो है एक नया life निकल कर आया था तो option number fourth is correct चलिए नेक्स देखते हैं read the statement a and b and choose the correct option a और b कतन को पढ़कर सही विकल्प का चैन करें after industrialization like in did not grow abundantly on tree trunks यह कहता है क्या industrialization आने के बाद ओदोगी करन के बाद पेड़ के तनों पर like in बाउताईट से नहीं उपए बिल्कुल सही बात है क्योंकि जब production होता है तो production होने पर या production वाली इलाके में कभी भी like in grow नहीं करता है after industrialization bistone bitularia decrease in number and bistone carbon area increase in number यह कहता है क्या कि जो bistone bitularia है वो bistone bitularia संख्या में कम हो गया मतलब स्वेत पंक सल्ब जो थे उनकी संख्या कम हो गई और bistone carbon area जो millenic wings वाले थे उनकी संख्या बढ़ गई यहीं बात पर focus कर रहा है तो ध्यान दीजेगा बेटा industrialization के बात क्या bistone bitularia जो है वो decrease हुआ था number में बिल्कुल हुआ था क्योंकि पेडों के तनों पर जाकर liken जमा हो गई थी जिसकी वज़े से उन्हें परवक्षी जो है वो आसानी से देख पाता था तो हम कहें तो statement दोनों ही बेटा correct है और यहां पर सिर्फ statements के ही बारे में बात की गई कि correct हैं कि incorrect हैं तो both statements आर correct ओके next is mutation are random and directionless while darian variations are small and directional थोड़ी देर पहले बात हुई थी बेटा कि जो उत्परिवर्तन होता है वो उत्परिवर्तन यादर्चिक होता है ठीक है तो यादर्चिक देखें जरा काम पर है यह चोटा यह गलत हो गया ठीक है तो यादर्चिक यादर्चिक इसके अलावा darwin की जो विबिंताएं होती है वो darwin की विबिंताएं छोटी होती है तो छोटे वाले portion को देखें यहादर्चिक यहाँ से अटाई है छोटी छोटी दो जगह ठीक है तो उत्परिवर्तन एक तो बेटा random होता है दूसरा direction less होता है तो यह statement यहाँ तो यह option यहाँ ता correct बैट रहे darwin की विबिंताएं छोटी और directional होती है एक DC होती है छोटी DC यहाँ पर भी है यहाँ पर DC दे रखा है जिसकी वज़े से गलत होता option option number 30 is correct जो इस blank को fill कर रहे हैं आपर clear है ओके next देखें choose the correct option mixture of methane ammonia and hydrogen was taken in 2 is to 1 is to 2 ratio in Miller experiment बिल्कुल सही बात है Miller ने अपने प्रियोग के अंदर methane ammonia और hydrogen को 2 अनुपात 1 अनुपात 2 के ratio में लिया था ठीक है alanine glycine and aspartic acid were obtained at the end of experiment बिल्कुल सही बात है experiment के end के अंदर उसको कुछ जो है वो amino acids और acids obtain हुए थे जिसे में अपन जानते है glutamic amino acid उने नहीं मिलाता तो यहाँ पर देखा जाए तो statement जो है वो दोनों ही सही है तो both statements are correct so option number 3 is correct option next देखिए चलिए find the incorrect statement गलत कथन जो है उसका chain करना हमें incorrect हमें पैचानना है incorrect हमें पैचानना है excess use of pesticides result in selection of resistant variety is an example of इसमें का गया है कि पिड़क नासकों के अधिक उपियों के प्रिणाम सवरुप परतिरोदा किश्मों का chain मानवोद भवी किरिया द्वारा विकास का एक उधारन है बिल्कुल सही बात है ठीक है अगर आप antibiotics का use यादा करते है pesticides का use यादा करते है evolution is a stochastic process best on chance events in nature and chance mutation in organism बिल्कुल सही बात है evolution एक stochastic या प्रसंभावे प्रकरम है जो प्रकरती के संयोग से या आवसरधारी गटनाओं से या फिर जियों में होने वाले संयोग जन उत्परिवर्तन बिल्कुल उत्परिवर्तन होगा प्रकरती अगर मोका देगी natural selection होगा तो उससे no doubt एक जो species के members है वो ज़्यादा विकास करेंगे और इसी को हम क्या कहा देंगे evolution कहा देंगे stellar distance are not measured in light years यहाँ पर note लगा तो यह गलत हो गया जाकि जानते हैं कि तारिक के दूरी जो होता है उस तारह के दूरी को हम प्रकाश वर्षों में मापते हैं यहाँ पर नहीं मापा जाता है यह लिखा इसलिए गलत हो गया अलफ़र्ड वेला से वक्ड इन मेले आर्की पेलेगो बिल्कुल उन्होंने मेली आर्की पेलेगो पर काम किया था और डार्वीन आप जानते ही है ग्यलापोगेज आईलेंड पर काम किया था तो स्टेट्मेंट कौन सा इनकरेक्ट है वेटर थर्ड स्टेट्मेंट इनकरेक्ट है next देखते है find the incorrect statement again आपको इनकरेक्ट स्टेट्मेंट के बारे में बात करनी है ऐसात्य कथन हमें यहाँ पर पैचानना है ऐसात्य कथन में अगर हम बात करते हैं फर्स्ट ऑब स्टेटमेंट की तो क्या कहता है तो प्रकृति उसका चैन करेगी और प्रकृति अगर उसका चैन करती है तो जीव जो होता है उसमें जनन करने की क्षमता अत्यदिक होती है जिसके कारण वो अपनी पीडियां जो होती है उन पीडियों में संत्यतियों के संक्या अत्यदिक छोड़ कर चला जाता है बिल्कुल साइस स्टेटमेंट है स्मस्टी के लक्षणों में विबिनता आपको देखने को मिलेगी ये आप जानते हैं सेक्शल रिप्रोड़क्शन की वज़े से होता है बिल्कुल साही बात है डार्वीन जो है वो छोटी और दिस्य भी बिनताओं पर बात करता रहा या आप कह सकते हैं स्मोल और डिरेक्शनल वेरिएशन की बात करता रहा जबकि अपन जानते हैं डिवरीज जो थे वो रेंडम और डिरेक्शनल लेस जो भी वेरिशन थी उनके ओपर फॉकस कर रहे थे उनके बारे में वो ज्यादा बात करते थे इवल्यूशन एट जेनेटिक लेवल नेवल लाइक सिखल सेल एनिमिया इस मैक्रो इवलीशन जी नहीं यह मैक्रो इवलीशन नहीं है बैटा है वो जीन फ्रिक्वेंसी में चेंज देखने को मिला है सो स्टेट्मेंट नंबर फॉर्थ इस इनकरेक्ट और अल्ड दे स्टेट्मेंट्स आर करेक्ट ओके यह माइक्रो एवलूशन होगा मैक्रो एवलूशन नहीं होगा फायर दा मिसमेच ओफ डिफरेंट केटेग्री ओफ यूमन विट देर कोरेस्पॉर्णिंग करेक्टर तो बिल्कुल हमें गलत का मिलान करना न एस सुमेल को हमें पैचानना है पहली बात आती है होमो हेबिलस तो होमो हेबिलस की ब्रेंड केपिसिटी दे रखी है छेसो पचा कि गास के मैदानों में वो रहता था दोनों मैचिंग बिल्कुल करेक्ट है यहां तक होमो हेबिलस की बात अगर हम करते हैं उसके बाद आ जाता है थर्ड ओप्शन में होमो सेपियन्स जो कहता है करेक्टरस में क्या कि इनकी उत्पती जो है वो पिछेतर हजार से दस हजार मीलियन वर्ष पूर हुई बड़ा मीलियन वर्ष नहीं था यह तो एक आईस एज वाला पिरियेड था जहां पर इनका उत्पती हुआ था तो मीलियन इयर्स अगो होने की वज़े से यह थर्ड जो है वो मैचिंग बिल्कुल इनकरेक्ट है तो यह मैचिंग इनकरेक्ट है सो अपना वो आंसर जो है वो थर्ड चला जाएगा यहां पर तो की कॉंसेप्ट ओफ डार्वीनियन्स और डार्वीनिज्म आर जो डार्वीन के सिद्दान था बेटा उसकी दो मुख्य संकल्पना है क्या थी उसमें पहला मुख्य संकल्पना था बेटा नेचुरल और दूसरा जो था बेटा वो था ब्रांचिंग डिसेंट ब्रांचिंग डिसेंट सार्वनी अवरुहन तो देखलें जरा कौन से ऑप्शन के अंदर यह लिखावा है ब्रांचिंग डिसेंट ठीक है साल्टेशन गलत है अडप्टिव रेडिएशन गलत हो गया ठीक है resistant mosquito is an example of यह कह रहा है कि DDT प्रतिरोधी मच्छरों का change जो है वो किसका उधारण है देखिए अगर natural selection की हम बात करते हैं और वहाँ पर अगर मीन करेक्टर वेल्यू जो है और अगर चेंज होता है और ग्राफ अगर एक साइड में shift होता है लाइक दिस ठीक है तो ग्राफ अगर एक साइड में shift होता है तो उसको हम directional selection कहते हैं जिसमें जो peripheral character होता है परीद ये जो लक्षण होता है उसका chain प्रकरती द्वारा किया जाता है तो DDT resistant mosquito का मतलब यह है कि यह एक population जो होती उसमें अगर आपन बात करते हैं मच्छरों की एक जनसंग्या तो उसमें सारे मच्छर जो है वो सम्मलित रूप से रहते हैं बहले वो DDT के परती परतिरोदखता रखने वाले हो या फिर परतिरोदखता नहीं रखने वाले हो परंतु जैसा के अपन जानते हैं कि anthropogenic action जब होता है मानवद भविक रिया जब होती है तो उसके फलसरूप अपन जानते हैं कि अपन DDT का ज्यादा यूज़ करते हैं उस DDT के ज्यादा प्रियोग करने की वज़े से उन मच्छरों में से केवल वो ही मच्छर जो है उनकी population बढ़ेगी जिन मच्छरों के अंदर परतिरोदक शमता है तो इसका मतलब यह हुआ कि population में से एक हिस्सा जो है उसे का natural selection हो रहा है मतलब एक direction में graph जो है वो shift होगा तो यह actually एक directional selection जो है उस directional selection का example है अच्छे तरीके से आपको समझ में आ चुका होगा क्या कि अगर एक peripheral character value जो है mean character value की बजाए एक परीद यह फिर एक दिसा में लक्षन प्रारूप का chain होता है जीवों का chain होता है तो उसका में directional selection कहते हैं जिसमें mean character value क्या होता है? Next देखें ज़र Which of the following experiment suggests that simplest living organism could not have originated spontaneously from non-living metal तो यह बात यह कर रहा है बेटा कि किस प्रियोग से हमें यह पता चलता है कि सरलतन जीवित जीव निर्जी पदार्ते सवता ही उत्पन नहीं हो सकते थे सडेवे कार्बनिक पदार्तों में लार्वा दिखाई दे सकते हैं लार्वा could appear in decaying organic matter बिल्कुल सही बात है यह अपन जानते हैं लुइस पाश्चर ने जो है वह एक्स्परिमेंट करके प्रूव किया ही था मिट वाश्चर ने क्या किया था कि मास को गरम करके बरतन में बंद कर दिया और इससे वो खराब नहीं हुआ बिल्कुल ऐसी स्तती में अपन जानते हैं कि सरल जी उत्पन नहीं होते हैं माइक्रोप्स डिड नॉट अपियर इन स्टोर मेट संग्रहित मास में सुक्षम जीव दिखाई नहीं दिये अगर मास को संग्रहित रखा जाएगा और उसे डखा नहीं जाएगा तो नो डाउट उसके अंदर सरल जी उत्पन होंगे माइक्रोप्स अपियर फ्रॉम अन स्टेरिलाइज ओर्गेनिक मेटर सुक्षम जीव ए निर्जीम करित कार्वनिक पदार्तों से परकट वे बिल्कुल अगर हम किसी भी पदार्त को ए निर्जीम करित नहीं करते हैं अगर उसका स्टेरिलाइजिशन अगर हम नहीं करते हैं उसको सुक्षम जीव से मुक्त नहीं करते हैं तो जो वहाँ पर छोटे मोटे सुक्षम जीव जो वायू में होते हैं वो अपना जनन करने के प्रिश्चात वहाँ पर अपनी संक्या बढ़ाते हैं लेकिन हमसे question पुछा कि किस प्रियोग से पता जलता है कि सरलतम जी उत्पन नहीं हो सकता है तो option number second से हमें पता लगता है Lewis Paster का experiment है यह ठीक है next question दे रहे है following diagram represent the operation of natural selection यह A, B and C तो बेटा देखो A जो है अपन जानते है stabilizing selection है कौनसा selection है? stabilizing selection ठीक है? B जो है बेटा वो directional selection है directional selection और C जो है बेटा वो disruptive selection है कौनसा selection है? disruptive selection एक table दी गई है जिसमें इनके examples हमें बता करने stabilizing, directional और disruptive है चलिए देखते हैं table कौन से ठीक है तो A हम जानते है stabilizing selection के बारे में बात करनी है B जो है बेटा वो directional के बारे में बात करनी है C जो है बेटा वो disruptive के बारे में बात करनी है ठीक है? तो हम जानते है stabilizing selection का example क्या industrial melanism in mode है? जी नहीं ये गलत हो गया पहला ही जो है वो एक्जाम्पल गलत हो गया तो पहला उप्शन तो कट हो गया मोटिलीटीन बेबीज नवजातों की मरतियुदर बिलनकुल stabilizing selection में हम बात करते हैं कि जो नवजात होता है उसका एक ओशत मान जो है उस ओशत मान से अगर नवजात का वजन जो होता है वो कम होता है तो उसकी मरतियुदर की समावने बढ़ जाती है अगर एक नवजात जो है उस नवजात का जो ओशत वजन है वो ओशत वजन से अगर उ एक example है कि इसका stabilizing selection का second देखे ज़रा development of antibiotic resistance bacteria बिल्कुल anthropogenic action यहाँ पर भी सही बैट रहा है directional selection में हम जानते हैं कि antibiotic ज़्यादा use होंगे तो antibiotic resistance वाली variety जो है वो generate होंगे उसको nature favor करेगा तो graph x side में shift होना start होगा size of beaks of gallopoges finches size of gallopoges finches तो जो gallopogos finch थी darwin finch उसकी जो चोंच के विंताएं थी वो बैटर disruptive का selection है क्योंकि हम जानते हैं कि gallopogos island के उपर हमें भिनभिन चोंच वाले जो है वो काली चिडिया मिल रही थी तो no doubt nature जो है वो सभी को वहाँ पर favor कर रहा था दोनों peripheral character को लेकिन ध्यान से सुनिएगा वहाँ पर seed eater जो था beach boxy वो beach boxy जो था उसकी संख्या कम थी और अन्य जैसे कि एक्टर सीटर हो गया vegetarian हो गया या wood peaker हो गया ये जारी इसकी सारी चिडिया जो थी इनकी संख्या वहाँ पर यादा थी इसका मतब nature ने दोनों परी दिये जो लक्षन है उनका chain किया और जो मद्य लक्षन उसका chain वहाँ पर नहीं हुआ था तो ये भी एक example जो है वो disruptive selection का है बेटा तो second option यहाँ पर correct जा रहे third में जैसे DDT वाले यहाँ पर आ गया तो यह गलत है न तो आप देख सकते हैं आसानी से second option जो है उसके अंदर एकदम correct example दिया गया है stabilizing directional और disruptive selection का next बात करते हैं बेटा which of the following is the correct set of pouch mammal with respect adaptive radiation in Australia औस्टेलिया में अनुकुली विक्रण के संद्रमी निम लिखित में से कौन सा सिसू धानी स्तंधारियों का सही समूचे है तो pouch mammal की बात हुई है तो pouch mammal की बात कर लेते हैं बेटा sugar glider क्या pouch mammal है बिल्कुल है tiger cat बिल्कुल है marsupial rate बिल्कुल है lemur flying squirrel bobcat यह गलत हो गया mouse, mole और wolf गलत हुआ बेटा bobcat, lemur, ant eater ठीक है, गलत हुआ तो first option जो है उस first option के अंदर सारे के सारे animal, बले वो sugar glider हो बले वो tiger cat हो, बले वो marsupial rate हो, यह सारे के सारे जो है, यह Australia के अंदर पाए जाने वाले pouch mammals है और वो जो pouch mammals है उनके अंदर अनुकुली विकिरण वहाँ पर मिलाता, सो यह आपका जो है, diagram based question है आपके NCRT का, आपके NCRT में आप जानते, pouch mammal और placental mammal का जो sketch दे रखा है, वहाँ से question जो हो, पिक किया गया है next देखते हैं read the following statements हमें कथलों को पढ़ना है और पहले देख लेते हैं क्या check करना में यहाँ पर how many above statements are true, कितने सही हैं, कितने सही है ठीक है, देखते हैं, ठीक है देखते हैं Stanley Miller create electric discharge in a close flask containing methane hydrogen ammonia, बट यहाँ पर तो methane और ammonia दोनों ही नहीं दे रखे गलत हो गया first statement पूरी तरीके से क्योंकि यहाँ पर क्या नहीं दे रखा है methane और ammonia नहीं दे रखा है embryological support for evolution was also proposed by called earnest one bear, बिल्कुल सही बात है the first non-cellular form of life could have originated 3 billion year back, non-cellular form की बात हुई है बिल्कुल सही, earth was supposed to have been formed about 4.5 million years back गलत हो गया primitive atmosphere was reducing बिल्कुल, primitive atmosphere कैसा था reducing, so second जो है वो बिल्कुल सही है D भी सही है और E भी सही है A और C गलत माना गया यहाँ पर तो कितने कतन सही है कतन हुए बेटा, 3 सही कितने कतन सही है, 3 तो third option आजाएगा यहाँ पर बेटा next बात करते हैं, चलिए next column की matching करनी है किस की matching करनी है? इस column matching की अगर हम बात करते हैं तो column matching में हमें क्या-क्या दिया गया है एक तो पक्षी और तितली के पंक दिये गए हैं तो बेटा, पक्षी और तितली के पंकों की बात करें तो बले birds और butterfly की आब बात करें तो दोनों की पूरवज जो है वो different है मतलब एक जो है बेटा vertebrate है एक non vertebrate है या एक non coordinate है ठीक है? तो ये अलग-अलग पूरवस्ता को वहाँ पर दर्साती है क्यों? क्योंकि इनके पंकों का कारी है कैसा है एक समान है, मतलब इनके अंदर समान अनुकुलन है परंत उनके पूरवज अलग-अलग है मतलब इनके उत्पती और सरंचना अलग-अलग है क्योंकि butterfly के अगर हम बात करते हैं तो butterfly में जो punk होते हैं वो cuticle के modification होते है और birds के अंदर आप जानते है punk जो होते हैं Darwin की laboratory थी B single large step mutation उसको हम saltation कहते हैं जो की जातिवद बावन के लिए जरूर है so DCAB DCAB first option जो है वो matching कर रहा है clear? match कर लिजे वैसे चली जी नेक्स देखते हैं if matching is random population is large and mutation does not occurs or do not occurs then gene frequency of a population from generation to generation remain constant यह तो बेटा Hardy और Winberg का principle है इसमें तो इतना जाद को सोचने की जरूरत है यह नहीं क्या? कि अगर संगम यादर सीख है बड़ी स्मस्टी है उत्परिवर्ता नहीं होता है और PD अगर gene बारं बारता नहीं बदलती है तो इसे हम विपदा सिद्दान्द कहते हैं या फिर इसे हम theory of catatrophism कहते हैं तो यहाँ पर थर्ड आ गया स्पोर्स फ्रों आउटर स्पेस रीच और थ्रू मेट्यूराइट्स उलका पिंड के माद्यम से स्पोर अंत्रिक से धर्ती पर आगे तो इसे आप कौन सा सिद्दान्द कहते हैं जो है वो theory of biogenesis कहते हैं theory of biogenesis कहते हैं कि अगर सुक्षम जी वायू कि सायता से वो एक close flask वाला experiment जिसमें वायू अगर जाती है तो वहाँ पर सुक्षम जी उत्पन हो जाते हैं फिर बचा क्या बेटा बचा theory of primary biogenesis तो आगे बेटा दी के अंदर आ गया कौन सा second दी के अंदर आ जाएगा कौन सा second चलिए तो देखें जरा कौन से में match कर रहा है सा 3, 4, 1, 2 3, 4, 1, 2 यह नहीं है 3, यह भी गलत हो गया 3, 4, 1, 2 यह भी गलत हो गया 3, 4, 1, 2 fourth option बेटा correct हो गया यहाँ पर ठीक है next देखें okay match the column again match the column so first there रहा है बेटा flying phalanger उड़ने वाला phalanger उड़ने वाले phalanger की अगर हम बात करते हैं बेटा तो इसमें एक उड़न अनुकुलन है और एक marsupial है यह क्या है marsupial Australian marsupial so A में 3rd मैच कर रहे A में कौन मैच कर रहे एक anthropogenic action है मानवोध भीद किरिया है वो psychic and dicots के अगर हम बात करते हैं तब बेटा वो pro gymnos pumps है और extinction of jeeta यह बोटलने की effect को दर साथ है तो 3 1 4 2 3 1 4 2 4th option is correct okay next देखें बेटा next में क्या बात की गई है choose the option represent a false statement उस विकल्ब का chain करना है आपको जो कि एक false statement को बताता है क्या कहता है यहाँ पर first statement कहता तस्मानियन वॉल्फ is a marsupial बिल्कुल सही बात है while wolf is a placental mammal बिल्कुल they show convergent evolution बिल्कुल वो जो है वो अभी सारी विकास दर साथ है तस्मानिय भेड़ी एक सिसुधानी है जबकि भेड़ी एक अपरास्तनी है यह बिल्कुल statement करेक्ट है convergent evolution is exemplified by wings of mosquito बेट अन फीजन बिल्कुल अभी तो बात हुई बिल्कुल अभी तो बात हुई यह अब mosquito है चमगादड है और कबूतर है तो यह पक्षी है यह स्तंधारी है और mosquito एक कीट है और्थ्रोपोडा से तो अलग-अलग पुर्वस्ता को दरसा आते हैं तो no doubt वो convergent evolution का example है शो कर रहे हैं सही है existence of marsupial in Australia and New Zealand prove continental drift बिल्कुल सही बात अगर हम बात करते है marsupials की सिसुधानी की तो वो Australia और New Zealand दोनों में ही है ठीक है यह दरसा आते हैं कि continental drift हुआ है महादीव पी विचलन हुआ है जिसकी वज़े से दोनों जगह पर यह अपना विकास दरसा पाए है most primitive living mammal which provide an evidence of organic evolution in context of geographical distribution are set to be eutherian mammal अगर हम बात करते हैं यहाँ पर eutherian mammals जो होते हैं बेटा उसके बारे में बात किये गए सबसे प्राचीन सजीव स्तंधरी जो भोगुलिक वित्रण की संद्रब में कारबनी विकास का प्रमान परदान करता है उससे eutherian स्तंधरी का जाता है तो गलत है उससे eutherian स्तंधरी नहीं का जाता है हमें बताना है गलत स्टेट्मेंट हमें सलेक करने है सो माल्थस क्या गहता है every population has an inherited capacity to increase its number exponentially बिल्कुल सही बात है हर जीव के अंदर जो है एक शमता होती है हर जन संख्या में एक शमता होती कि उसके जीव जो होती है उनकी संख्या लगातार बढ़ती रहती है और चर्गातां की रूप से बढ़ती है बोलो क्लियर है जैसे 2 से 4 होगे 4 से 6 6 से 8, 8 से 12 the population remains stable in size बिल्कुल population stable रहती है size में even during all seasonal fluctuations ओहो ये गलत हो गया वह अगर seasonal fluctuation को छोड़ दे तो उसके अलावा जो population होती है वो stable रहती है क्योंकि seasonal fluctuation में जो हो breeding होती है breeding से उनका number बढ़ता बाकी क्या होता ने फिर competition के वज़े से वो size जो है population का size जो है वो stable रहता है हमेशा excessive expulsion of the natural resources badly affect the size of population बिल्कुल उनमें competition देखने को मिलेगा natural keep control over the size of population by बिल्कुल nature भी जो है वो अलग लग में रखा जाए गलत पूछा गया था second गलत है ठीक है क्योंकि वहाँ पर seasonal fluctuation को include कर लिया गया जबकि without season fluctuation जो है वो population का size के रहता है stable next देखिए allil tea for the ability of to test a particular chemical is dominant over allil small tea for the inability to test the chemical 400 university students were survey and 64 were found to be non tester calculate the percentage of heterozygous students ठीक है बेटा तो इसने हमें क्या बताया P square Q square के अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें Q square दिया गया है small tea small tea के बारे में बात हुई है 64 student है कितने में से 4000 में से मतलब यह हो गया बेटा कितना 64,000 है तो इसका मतलब हो गया बेटा यह 0.16 0.16 अब यह तो Q square है क्यों कि अगर हम बात करें तो कि 0.16 का root इसका मतलब हो गया 0.4 यह सोर नो अब P plus Q is equal to 1 So Q हमारे पास है P हमें निकालना है So 1 minus Q 1 minus 0.4 is equal to 0.6 heterozygodes का number पूछा गया 2 P Q पूछा गया बेटा वेल्यू रख सकते 2 0.6 0.4 0.48 कितना आगया 0.48 is that clear यह solution हो गया अपने इस Hardy-Winberg problem का next चले choose the animal that is correct tries by plate bag and spikes at the end of tail break your source तो नहीं बेटा Triceratops के सर के उपर तीन सीउं होते है Tyrannosaurus rex सबसे बड़ा डाइनासोर है बजा कौन सा Stegosaurus कौन सा Stegosaurus ओके next देखिए How many statements are correct regarding an ideal contraceptive एक आदर्स गरब निरोदक के लिए कितने कतन सत्ते हैं वहिया पहला it should be user friendly यह user friendly होना चीए उप्भोग करता मेत्रिय पूर्ण होना चीए बिल्कुल सही बात है it should be easily available यह आसानी से जो है वो उपलब्ध होना चीए बिल्कुल सही बात है it should be effective and non-reversible with least side effect यह परभावी होना चीए कम side effect यूक्त अनुत कर्मनिये होना चीए non-reversible दे रखा है अनुत कर्मनिये जबकि हम कहते हैं कि reversible होना चीए कैसा होना चीए reversible so third category बेटा statement it does not interfere with the sexual act of the user यह उप्भोग करता कि लेंगी किरियाओ में हस्तक्षेप नहीं करना चीए बिल्कुल सही बात तो कितने statement correct है पहला सही है दूसरा सही और चोता सही है तो यह तो बेटा first option में दे रखा है clear है वो non-reversible की वज़े से गलत हो जाता है कौन सा statement third statement transfer of an ovum collected from a donor into the phallopene tube of another female who cannot produce ovum but can provide suitable environment for the fertilization and further development this method is called data से एक्तिरित अंडानों को दूसरी मादा की फैलोपियन नलिका में स्तानांतरन जो अंडान उत्पन नहीं कर सकती लेकिन नीश्यचन और आगे की विकास के लिए उप्रिक वातावर्ण परदान कर सकती है तो आप बेटा gamit जो है उसको transfer कर रहे है किसको transfer कर रहे है gamit so इसे हम कहेंगे gamit इंट्रा फैलोपियन transfer first option हो जाता है clear the main purpose of MTP is MTP का पर्मुक उदश्य क्या है increase population population को बढ़ाना नहीं इसका तो कोई meaning नहीं निकलता decrease population size कोई बात नहीं गलत है यह बिल्कुल statement जनसंग याकार बढ़ाने गटाने में इसका कोई रोल नहीं है get ride of unwanted female child legally हम लड़की नहीं चाते हैं और हम legally जो है उसे नहीं चाते हैं कानूनी तोर पर हम उसको चुटकारा पाना चाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि government permission देदेगा MTP का get ride of unwanted pregnancies due to the failure of contraceptive or reps बिल्कुल सही बात है अगर कोई contraceptive use किया गया ता गर अब निरो तो काम में लिया गया तो फैल हो गया उसके बाद pregnancy आती है या फिर किसी लड़की के साथ कोई rape हो गया किसी महिला के साथ कोई बलातकार जैसी गटना हो गयी उसके बाद अगर उसको pregnancy हो जाती है तो उस pregnancy को नहीं चाहती तो वो उसे legally जो है वो अबोर्ट करवा सकती है उसका जो है उससे चुटकारा पास सकती MTP के दुवारा जिसका पुरा नाम होता है medical termination of pregnancy so option number fourth is correct ओके ओके नेक्स देखें जड़ा बेटा select करना है आपको correct match collected gamut are made to form the zygote in the laboratory तो laboratory के अंदर बना जाते है तो उसको in vitro fertilization कहते है क्या कहते है उसको अपन in vitro fertilization एक तरित यूगमकों से प्रियोक साला में यूगमनेज बनाना in vitro fertilization zygote और early embryo with up to 8 blastomeres is transferred into the oviduct अगर फेलोपियन नलिका में भेजा जाते है तो उसे बेटा हम कहते है zygote intra-philippine transfer क्या कहते है उसको हम zygote intra-philippine transfer zygote with more than 8 blastomeres transferred into the uterus uterus में बेशते है तो उसे हम कहते है बेटा क्या intra-uterine transfer क्या कहते है उसको हम intra-uterine transfer फिर जो last वाला match carrier है तो CABD CABD first option CABD okay which are the following birth control method है minimum success rate यानि failure rate किसका ज़्यादा यह पूछा गया है नियूनतम सफलता दर है सफलता नहीं सफलता दर तो condom IUD coitus interrupts ठीक है क्योंकि जो natural method होते है न उनकी सफलता दर सबसे ज़्यादा होती है सबसे कम होती है contraceptive pill को अटाई है periodic abstinence बिल्कुल सही बात है सो हमें यहाँ पर natural method select करने कौन से method select करने natural method क्योंकि natural methods जो होते हैं उन natural methods की सफलता दर सबसे ज़्यादा होती है सो दो यह है C C and E C and E so option number third is correct ओके चलिए which of the following is a hormone releasing IUD इनमें से एक hormone releasing IUD कौन सी है बेटा तो copper T375 यह copper releasing है ठीक है LNG20 यह hormone releasing है lipase loop यह non-medicated है ऐसा है non-medicated और malady malady के बारे में जानते हैं आप यह hormone releasing है तो कौन sorry no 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 क्या बोला गया आप से following is a hormone releasing IUD okay okay malady नहीं तो इसमें आगे कौन सा LNG20 जिसका पुरा नाम है बेटा क्या Levenor Gestral 20 चीक है second आगे next देखे send chromene is found in which contraceptive pillow device बेटा send chromene जो है वो एक estrogen modulator है यह हमें देखने को मिलता है क्या सहेली के अंदर सहेली आप जानते हैं कि एक non steroid pill कैसा non steroid pill है इस non steroid pill के अंदर आपको send chromene मिलेगा इस send chromene क्या करता है जो endometrium है बेटा उस endometrium की जो cells है उनके जो estrogen receptors है estrogen receptors उन estrogen receptors को यह क्या करता है block करता है क्या करता है block is that correct तो सहेली हो जाएगा इसके अंदर next देखें full form of intracytoplasmic sperm injection अरह यह तो मैंने भोल दी ICSI का full form आपको देखना है क्या नाम इस intracytoplasmic sperm injection second intracytoplasmic sperm injection पहले में क्या दे रखा intracellular दे रखा कट गया international दे रखा कट गया international दे रखा कट गया second option आगया फिर विज़ाद फॉलोविंग स्टेट्मेंट is incorrect for amnius sentences amnius sentences के वारे में क्या गलत है जड़ा देखें क्या गलत है it can be used to detect cleft plate cutaway तालू जो होता है उसको पहचानने में नहीं यह तो कोई genetic problem हो गया chromozome से related हो गया या फिर कोई metabolic disorder हो गया तो उसको पहचानने में साहता करता है ठीक है it can be used to detect down syndrome बिलकुल सही बात है down syndrome को पहचानने में साहता करता है जब मादा 14 से 16 सब्ता की गरवती होती तब इससे perform किया जा सकता है इडी उस for the parental sex determination बिलकुल प्री नेटल नोट प्री नेटल इडी जो होता है इसका उप्योग हम जनम से पूर्वही लिंग निर्दारण में कर लेते हैं जो कि एक illegal है नहीं करना चाहिए लेकिन कुछ लोग करते हैं जिसकी वज़े से ही इसे जो है वो काफी strict rule or regulation के साथ जो है वो perform किया जाता है तो बेटा कहा जाए तो इसमें गलत क्या है तो गलत है first बाकि सभी क्या है सई है clear? ओके next क्या दिया गया है यहाँ पर P, Q, R और S फैलोपियन अलिका दी गई है यह पूछ रहा कि इन में से किन दो के अंदर जो है वो निशेचन संबाव है देखें जारा P के अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा partial blockage मतलब आंसिक रूप से जो है फैलोपियन अलिका को बंद किया गया है आंसिक रूप से बंद किया गया है मतलब सिंपल सी बात है सुक्राणू जो है वो सुक्राणू जा सकता है फैलोपियन अलिका में तो निशेचन संबाव है Q, complete blockage लेकिन complete blockage सिरफ एक ही फैलोपियन ट्यूब का अवा है दूसरी खुली भी है बोलो जा सकता है सुक्राणू हो सकता निशेचन सही बात है अर यह सोर न इनमें complete blockage है नहीं हो सकता निशेचन इसमें काट कर बांद दिये गया नहीं हो सकता निशेचन पीक्यू में हो सकता है फर्स्ट ऑप्शन में हो सकता है clear? ओके next देखे बेटा which of the following indicate pregnancy इनमें से कौन सा जो है वो pregnancy को दरसा आता है lack of menstruation बिल्कुल सही बात है मासिक धरम की कमी बिल्कुल सही बात है अगर मासिक धरम नहीं होगा तो इसका मतलब यह हो सकता है कि वो pregnancy को दरसा आ रहा है अकर्नियस of menstrual flow अगर menstrual flow आता है आर्थवचकर अगर आता है तो इसका मतलब pregnancy नहीं है when release ovum is not fertilized अगर fertilized हो जाता तो pregnancy है नोट लगा रहा है इसका मतलब नहीं है when graphene follicle mature and endometrium regenerate through proliferation जी नहीं graphene follicle mature नहीं होगा और endometrium भी regenerate नहीं होगा अगर pregnancy होगी तो लेकिन यहाँ पर बात हुई है कि होगा तो first option जो है उस condition में हम बता सकते हैं कि pregnancy है next देखें ज़रा match करना को अलम का ovary जो होती है बेटा ovulation oviduct जो होता है बेटा fertilization uterus के अंदर क्या होता है pregnancy और cervix के तुरू क्या होता है बांथ 2,1,3,4 2,1,3,4 first option is correct is that correct okay okay A और B और C को पैचानी है तो A जो है बेटा वो अंबिलिकल कोड है क्या है अंबिलिकल कोड B क्या है बेटा placental will I placental will I या chorionic will I C क्या है बेटा mucosal plug अब यह आपका काम है पैचान करना पैचान कर लो फटांफट A अंबिलिकल कोड यहाँ पर A mucosal plug दे रखा है A अंबिलिकल कोड B placental will I ठीक है B placental will I C plug of mucus in cervix ठीक है जा रहे यह भी ठीक है B वाला गलत हो गया यह गलत हो गया तो option number second match कर रहे बोले clear ठीक है ओके next question जो है वो आपके spermatogenesis से है अब spermatogenesis से question है तो no doubt labeling जो है उस labeling में आपको काफी दिक्कत मैसूस हुई होगी क्योंकि यहाँ पर कोशिका को पैचानना काफी मुश्किल हो गया होगा आपके लिए A, B, C और D दे रख्या है diagram के अंदर और उसमें यह बोला गया है कि जो गलत statement है ना उसे पैचानी है भी यह चलो A देखते है तो A कहा है A यहाँ पर है तो A है भी यह subtly cell A क्या है subtly cell क्योंकि देखो यह cell और यह cell सेम है और यहाँ पर आप देख रहे है D जो है वो portion प्राप्त कर रहा है portion प्राप्त कर रहा है इसका मलब subtly cell से वो portion प्राप्त कर रहा है B की बात करते हैं तो B जो है वो बटा size में बड़ी cell है यह primary spermatocyte है क्या है यह primary spermatocyte बोलो clear फिर बात करते हैं किसकी C की तो C जो है बेटा इसकी तुल्ला में यह छोटा है यह है secondary spermatocyte कौन है यह secondary spermatocyte D जो है उस D के अगर हम बात करते हैं तो वो बेटा actually spermatid है क्या है वो spermatid फोलो clear सो क्या दिया गया है यह जो है वो subtly cell है और यह जो है वो subtly cell help कर रहा है किसके अंदर subtly cell help कर रहा है टेस्टोस्टिरोन को concentrate करने में क्या secret करके androgen binding protein in influence of FSH तो androgen binding protein जो होता है वो androgen binding protein actually क्या करता है वो lidic cells जो होती है उन lidic cells को promote करता है टेस्टोस्टिरोन, hormone, synthesis और secretion के लिए और androgen binding protein subtly cell से release होता है so first is correct okay B क्या है बेटा primary spermatocyte और ये जो है वो genetically similar spermatogonia के क्यों क्योंकि बेटा देखो primary spermatocyte जो है वो deployed है yes or no और जो spermatogonia होता है वो spermatogonium भी कैसा होता है वो भी deployed होता है तो statement second भी सही है C क्या देखो है secondary spermatocyte and these cells are first haploid cell of the spermatogenesis बिल्कुल secondary spermatocyte पहली बार जो है haploid cell वहाँ पर बनता है तो तीसरा भी सही है चोथा देखते है D is spermatogonia and these are the final product of spermatocytogenesis लेकिन आप जानते हैं कि spermatogonia जो होता है वो spermiosynesis का final product होता है यहाँ पर क्या देखा spermatocyteogenesis spermatocyteogenesis से क्या होता है spermatocyteogenesis से जो है वो spermatid बनता है और spermatogonia जो है वो spermatid जब spermatogonia convert होता है तो हम spermatogenesis कहते हैं तो गलत कौन सा है fourth statement गलत है आगे बढ़ते हैं in human primary and secondary sex determination occurs in which place respectively primary and secondary sex determination primary sex determination का मतलब क्या भी है primary sex determination primary sex determination का मतलब है बेटा and formation of genital organs primary sex determination का बिक्या बज़ अविए primary sex determination का या बज़ एल़् ए खुग्या है not formation of genital organs झारी झारी है that is fusion of gametes fusion of gametes देखो एक सेकेंडरी उसाइट जिसके पास X क्रोमोजोम है एक स्पम जिसके पास Y क्रोमोजोम है जाइगोड बनेगा XY, deployed cell हाँ यहाँ पर X भी हो सकता है, लेकिन प्रामरी सेक्स डिटर्मिनेशन दो हो गया न कि लड़का है कि लड़की है Secondary Sex Determination Secondary Sex Determination का मतलब हो गया बेटा Secondary Sex Determination का मिनिं हो गया Formation of Genital Organs Formation of Genital Organs Because they are Because they are Secondary Sexual Organs They are Secondary Sexual Organs जैसे कि Male की बात करते हैं तो उसमें Genital Organs Penis वगेरे जुसका बनना Female में वलवा बनना So that is Secondary Sex Determination Primary Sex Determination यानि Fusion Gemits का काँ पर होता है Philippine Tube के Ampula में और उसके बाद Implantation के बाद जो है वो यह सारा Process स्टार्ट होता है Embryo वगेरा बनने का So आप यह कहा सकते हो कि Ampula में और Uterus के अंदर हमें देखने को मिलेगा Respectively दे रखा है Ampula इस्तमस दे दिया गलत हो गया Uterus पहले दे दिया गलत हो गया Ampula in uterine body ठीक है Uterus पहले दे दिया गलत हो गया So fusion कहा होता है गेमिट्स का Fusion होता है Felopin tube में The first moment of the fetus and appearance of the hair on the head Are usually observed during यह तो बेटा आपके लिए एक बहुत ही मतलब यह कह दो कि Gifted motion है Fifth month of pregnancy अपने बहुत अच्छी तरीके साब लगों इसको रट रख रहे Next है बेटा क्या In a female reproductive trach Infundibulum leads to मादा जनन पत्त में Infundibulum किस से जुड़ता है तो पिटा आप जानते हो कि Infundibulum जो होता है वो Ampula से जुड़ता है किसे जुड़ता है Ampula से Infundibulum जिसके end पर Finger like projections होते है फिर यह जाते है Ampula में और Ampula से Infundibulum यह Ampula और यहां पर फिर Utrust से जुड़ता Isthmus लेकिन आप जानते ही कि Ampula Wide होता है Ampula कैसा होता है Wide A narrow Ampula गलत हो गया A wider Ampula which is the site of Fertilization बिल्कुल सही है A narrow Isthmus Statement कौन सा हो गया Option कौन सा हो गया Second correct हो गया Okay Which of the following statement is incorrect कौन सा इनके अंदर से जो है वो गलत है तो गलत की हमें यहां पर पैचान करनी है बहुत ही आसान है गलत की पैचान करना क्या यहां पर दिया गया है क्या कि male secondary sex organs are not directly involved in the gamit production male secondary sex organs जो होते हैं वो directly involved नहीं होते हैं gamit production में male secondary sex organs are involved in the storage, transport and maturation of gamits बेलकुल सही बात है testicles is the site for temporary storage and maturity of spermatozova seminal vesicle secret and acidic no यह होता है वेटा alkaline कैसा होता है alkaline तो यह गलत हो गया statement तो statement पहला, दूसरा, तीसरा सही है चोथा गलत है और हमसे गलत ही पूचा गया गलत ही पूचा गया बिल्कुल गलत पूचा गया तो चोथा गलत हो गया क्योंकि acidic nature दे रखा है seminal fluid का जब क्यों होना चीक है सा alkaline identify the correct option number of reproductive gland seminal vesicle pair में होती है बिल्कुल pair में होती है नमबर के अंदर तो seminal vesicle pair में है prostate gland single है bulbo urethral gland भी pair में है but pera urethral gland जो है वो संख्या में बहुत सारी होती है several होती है third option हो जाता है कौन सा हो जाता है third option pera urethral gland जो मादा में पाई जाती है female में होती है which of the following statement is correct which of the following statement is correct हमें correct जो है उसकी पैचान करनी है germinal epithelium does not give rise to ova but it is found outer covering of ovary बिल्कुल सही बात है ovary medulla consists of loose connective tissue and contain blood vessel, lymphatic vessel, nerve and follicle गालत medulla के अंदर follicles नहीं होते uterus situated between virundi bladder and rectum दबकि यहां पर क्या दे रखा colon गलत हो गया during labor and child birth coordinated contraction of the myometrium and endometrium sorry वहिया endometrium में कभी contraction नहीं होता है option number first is correct बाकी incorrect इसकी वज़े से यह हो गया इसकी वज़े से यह हो गया clear? clear? okay which of the following phase of the sexual reproduction organism could consider यह अपना question नहीं है बोटनी का question है बोटनी का question है यहां चली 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 है उनके अंदर आपको यह देखने को मिलता है second option is correct the correct sequence of tissue involved in the synthesis and flow of milk तो बेटा milk बनता है memory alvely के अंदर memory alvely, memory alvely, memory alvely फिर memory alvely से निकलती है बेटा memory duct memory ampula दे दिया गलत हो गया memory duct, memory duct, memory duct memory duct जो होती है वो बड़ी होकर बनाती है memory ampula so memory ampula okay memory ampula memory ampula memory ampula, यह तो गलत हो गया memory ampula हो गया ठीक है, यह memory ampula दे रखा है, ओके फिर आती लेक्टिफेरस duct memory duct, तो यह गलत हो गया first, third or fourth गलत हो गया और second option जो है वो correct हो गया, so memory alvely memory alvely से memory duct फिर memory ampula और memory ampula से लेक्टिफेरस duct, so second option is correct okay next देखे मेटा which one of the following is correct match यह बटा वल्वा के बारे में बात हुए mons pubis, labia majora, labia minora के बारे में आपट discussion किया गया है क्या discussion हुआ है, क्या आपसे पूछा गया देखे जरा which one of the following is correct of match mons pubis, cushion of fatty tissue covered by skin and pubic hair and surround the vaginal orifice गलत हो गया, यह vaginal orifice को cover नहीं करता mons pubis labia majora, fleshy fold of tissue which extend down from the mons pubis and surround the labia minora बिल्कुल सही बात है labia minora, paid fold of tissue under the labia majora homologous to scrotamine male गलत हो गया clitoris, a teeny finger-like structure which lies the upper junction of two labia minora above the urethral opening it is analogous to penis गलत हो गया statement कौन सा सही है statement जो है यह matching जो है, वो second correct है बेटा यह analogous और homologous की वज़े से गलत होता जा रहा है next देखे okay, next में क्या दे दिया वहिया यह क्या दे दिया find the correct matching correct matching correct matching पहचानी है हमें तो correct matching में क्या है यह D है यह B है यह C है यह A है देखें ज़रा क्या दे रख़ा है D, E E होगा साई दिये यह E होगा चीक है क्या होगा E तो A की बात करते हैं बेटा U-Gonia है यह क्या है? U-Gonia थोड़ा सा clear नहीं है image A जो है बेटा वो primary oocyte है primary oocyte B जो है बेटा वो B जो है B जो है B जो है वो secondary oocyte है C जो है C जो है second polar body second polar body इसका मतलब C होगया बेटा क्या? OVM C क्या हो गया OVM D जो है वो मियोसिस फर्स्ट है मियोसिस फर्स्ट है चलिए इसके कोडिंग चूज करते हैं option को थोड़ा image clear नहीं है तो आपको दिक्कत हो रही होगी समझने में तो A जो था वो primary प्राइमरी उसाइट था राइट ठीक है C जो था वो ओम था राइट यह गलत हो गया D जो था वो फर्स्ट मियोटिक डिविजन था राइट ठीक है E जो था वो E स्टार्टिंग में था उगोनिया से नीचे की तरब प्राइमरी उसाइट बनना तो वो माइटोटिक डिफ्रेंशेशन था समसुत्री विविदन था सेकिंड ओप्शन करेक्ट है इसमें इमेचिंग हो जाएगे आपकी माँ ठीक है इमेज थोड़ा क्लियर नहीं था पिछ्छे वाले पेज में रहे गिया सेकिंड ओप्शन इ ग्राफिन फॉलिकल के अंदर केविटी को क्या कहते हैं एंटरम कहते हैं यह तो बहुत आसान कोर्शन आपके लिए चलिए जी जम सेल इन फीमेल गोनेड एंड मेल गोनेड बिगन अंडर गोईंग मियोसीश साइमल टेनस विली वाट विली दरेश ओवा एंड स्पाँ वन जेनेसिस के बारे में रॉंग क्या अनिक्वल मियोटिक डिवीजन मियोटिक डिवीजन अनिक्वल होता है क्या बिल्कुल अनिक्वल होता है सही बात कर रहे हैं ग्रोथ फेज उसमें होती ही बिल्कुल होती ही फॉर्मेशन होता है पोलर बोडी का बिल्कुल इक्वल डिवीजन नहीं होता है तो यह हो गया इसमें answer number fourth, okay? atritic follicles, atritic follicles वो होती हैं बेटा, जो birth से लेकर puberty के बीच में खतम हो जाती हैं, कहां पर मिलती हैं, यह ovary के अंदर मिलती हैं, किसके अंदर मिलती है, ovary के अंदर, atritic follicle क्या होता है, वो follicle, जो बर्थ से लेकर प्यूबर्टी तक एक फीमेल के अंदर जो है वो डिजनरेट हो जाते 50 सेकंडरी उसाइट इन फीमेल एंड 50 सेकंडरी स्परमेटोसाइट इन मेल गिवराइस टू तो 50 से बेटा आगे चलकर 2 बनने एक तो 100 हो गए और 50 से 50 तो 1st option हो गया ठीक है? clear? चले आगे? which one developed from endoderm? endoderm से क्या बनता है? nervous system, ectoderm से बनता है बेटा connective tissue, mesoderm से बनता है thymus, spinal cord, ectoderm से बनता है बेटा endoderm से कुन सा बचा फिर फूर्थ बचा क्योंकि endoderm से बनने वाला है, mesoderm से बनने वाला है, यह ectoderm से बनने वाला है समझे रहाँ बात को? तो option number 4 is correct read the following statement and find out the incorrect statement endoderms are produced by sertoli cell, गलत बात है spermatozova get nutrition from sertoli cell, बिल्कुल सही बात है leadic cells are found in ovary, नहीं वो तो testis में होती है leadic cell synthesis androgen, बिल्कुल सही बात है oogenesis take place in corpus luteum, गलत बात हो तो ovary के अंदर होता है corpus luteum तो बाद में बनता है menstrual cycle cease, during pregnancy बिल्कुल सही बात है pregnancy के time menstrual cycle बन रहता है purgence और absence of hymenis, not a reliable indicator of virginity और sexual experience बिल्कुल सही बात है, तो क्या बोलागी है बटा? incorrect बता ना आपको, incorrect में A है एक तो C है और E है, A, C, E first option, once option, first option next देखें, hyaluronidage बेटा, acid है hyaluronic acid और ये enzyme है एक तो जो follicles होती है बेटा, उन follicles के जो cells है, उनके बीच में hyaluronic acid होता है hyaluronic acid और hyaluronic acid जो होता है, उसको dissolve करने का काम है, hyaluronidage का acrosomal reaction होती है, तो first आ गया corpus luteum जो होता है बेटा, उस corpus luteum की बात करें तो वो progesterone release करता है gastulation की अगर हम बात करें तो वहाँ पर morphogenetic moments देखने को मिलती है, capacitation का मतलब होता है बेटा, sperm जो होता है उस sperm का activate होना और colostrum का मतलब memory glands जो होती है उनसे बर्थ के बाद बच्चे को पहली बार जो दूद मिलता है, उसको colostrum कहते हैं तो एक, तीन, दो, पांच, चार एक, तीन, दो, पांच, चार second option clear? match करना है kolum को oxytocin क्या करता है oxytocin जो होता है बेटा वो uterus की wall जो है उसकी muscles में contraction करवाता है prolactin क्या करवाता है prolactin जो है वो lactational process के लिए दूद बनाने का काम करता है mother की membric glands में तो R आ जाएगा luteinizing hormone का क्या होता है तो luteinizing hormone के अगर हम बात करते हैं तो वो ovulation को stimulate करता है progesterone hormone क्या करता है वो pregnancy को maintain करता है तो SRP क्यूँ SRP क्यूँ clear? okay next बात करते हैं बेटा in human first cleavage of the gigot is holoblastic मानव के अंदर पर्थम विदलन जो होता है वो पूर्ण भंजी होता है meridional begins about 24 hours after fertilization बिल्कुल सही बात है पहला cleavage holoblastic होता है meridional होता है cleavage ठीक है और 24 गंटे बाद में होता है निशे चन के बिल्कुल सही बात है the morula is still surrounded by the zona pellicida and is secreted by blastomeres वो blastomeres के तुरू जो है वो secret किया जाता है वो अभी भी उसके चारो तरफ बना वाए कौन? zona pellicida जो है वो blastomeres के तुरू बेटा secret नहीं होता है zona pellicida किसके तुरू secret नहीं होता है blastomeres के तुरू हटाई इसको तो यह गलत हो गया तो A सही है R गलत है A सही है R गलत है third option आपका answer बन जाता है next देखे okay so यह था बेटा आपका part test 5 जो है उसका geology वाले section का solution आपको जो है वो अच्छा score मिला होगा maybe next paper के लिए अच्छे से मेनत कीजिएगा good for luck hello student myself Rahul Misra team botany CLC seeker आज हम यहां discuss करेंगे diamond test series में part test 5th के से related question जिसमें मैं आप botany से related question को यहां discuss करूँगा तो आएए देखते हैं botany related question जो हमारा topic है वो है reproduction in organism and sexual reproduction in flowering plants तो देखेंगे इसमें first question 64 number लेंगे की जनन की क्रियाविदी नए रूप बेदों के निर्माड को सक्षम बनाता है यानि की sexual mode of reproduction enables creation of new variants so that यानि की new variants जो बनते हैं वो क्यों बनते हैं तो देखें बिभिन पर्यावड़नी है तनावों के खिलाप जीवों में सहन सीलता कम हो जाए इसलिए बनते हैं नए रूप बेद गलत है जबकि sexual production के टाइम पर जो प्रोजैनी बनती है या नए नए जो आप कह सकते हो variants बनते हैं वो पर्यावड़नी है तनावों को सहन कर सकते हैं लेकिन यहां क्या लग रखा है सहन सीलता कम हो जाए गलत जीव की उत्तर जीविता दर कम हो जाए गलत है बलकि यहां पर new variation जब बनते हैं तो जीव की उत्तर जीविता बढ़ जाती है उत्तर जीविता लाव की संभाव ना है बढ़ जाए बिलकुल सही है यानि कि आप कह सकते है ताकि जीवित रहने की संभाव ना है यहां बढ़ जाए इसलिए क्या होता है sexual reproduction होता है प्रजनन चमता पूर्टा नस्ट हो जाए गलत है तो इसके according हमारा जो answer आएगा वो कौन सा है third देखिए धर sexual mode of reproduction enable creation of new variant so that tolerance in और अगेंस्ट वेरियेशन वेरियेशन वेरियेश एन्वार्मेंटल stress is decrease गलत है बलकी increase होता है survival rate of organises reduce गलत है बलकी सर्वाइबिलिटी बढ़ जाती है यानि की सर्वाइबल रेट इंक्रीज होना चाहिए सर्वाइबल एडवान्टेज एज इन्हेंस बिल्कुल राइट है रिप्रोड़क्टिव capability is completely destroyed गलत है मतलब रिप्रोड़क्टिव capability destroy होने के लिए sexual production होता है यह तो एक दम गलत है तो answer क्या जाएगा इस question का third चलिए next question discuss करते हैं 64 sorry 65 देखिए जीवन काल के संदर्व में कि सही कथन को चिन्नित कीजिए कव्य और तोता आकार में लगबक्ष समान होते हैं तता का जीवन काल भी समान होता है गलत है अगर मैं कव्य के जीवन काल की बात करूँ तो कितना होता है पंद्रह वर्स 15 years जवकि यहाँ पर तोते के जीवन काल की बात करूँ तो कितना होता है about 140 years कितना होता है 140 years अब देखिए तो ये कैसा हो गया गलत है क्योंकि समान नहीं है अगला देखिए पीपल के बरक्ष की तुलना में आम के बरक्ष का जीवनकाल छोटा होता है ये सही statement है देखिए अगर मैं पीपल के जीवनकाल की बात करूँ कितना होता है about 2500 years यानि कि 2500 words जब कि आम के ब्रक्ष की बात करें तो आम के ब्रक्ष का जीवन काल होता है लगवग 250 words या 250 years तो आप देखिए people का जीवन काल आम की तुलना में ज़्यादा है यानि कि आप कह सकते हो आम का जीवन काल छोटा है यह सही statement है अगला देखिए जीवन काल आवशक रूप से जीवन के आकार या जटिलता से सम्मंदित होता है गलत है यह कभी भी size और complexity का जीवन काल से कोई लेना देना नहीं होता यह गलत है बहु कोशिकिये जीव अमर होते हैं गलत है बलकि unicellular जीवन को क्या माना जाता है अमर माना जाता है तो इसका correct जो answer आएगा वो है second देखिए अधर mark the correct statement with respect to life span पहला देखिए crow and parrot are almost equal in size ठीक है and have same life span गलत हो गया मैंने यहां लिख दिया है यह जो crow है वो 15 years है जबकि जो parrot है वो कितना होता है 140 years का life span है तो यह same नहीं है अगला देखिए mango tree has shorter life span than people विल्कुल राइट है यह जो mango है इसका 250 years है life span जबकि people का कितना होता है 2500 years यह राइट statement है अगला देखिए life span are necessarily correlated गलत है necessarily नहीं होता not necessarily multicellular organism are immortal गलत है बलकि unicellular organism को immortal माना जाता है यह answer आगया second चलिए next 66 देगी है markensia 1 यहां आपको फिलिंदा blanks दे रखे हैं वह आपको फिलप करने है markensia 1 पादफ है किस टाइप का है दुई लिंगास रही एक लिंगास रही तो ध्यान लखनागर मैं markensia की plant body की बात करूं तो markensia की जो plant body होती है वो थैलोइड होती है इस टाइप की एक थैलोइड body पर क्या प्रजेंट होता है male sex organ जबकि दूसरी body पर क्या प्रजेंट होता है female sex organ प्रजेंट होता है यानि की अलग-अलग body पर अलग-अलग sex organ है तो आप कह सकते हैं कि एक body पर एक ही sex organ है यानि की एक लिंगास रही होगा तो first और fourth statement गलग अब देगी आपर जहां भी नर लेंगिक अंग है अब यहां नर जनन अंग की बात करें तो वो होता है anthridium या पुंधानी तो देखिए पुंधानी जबकि मादा जनन अंग होता है क्या इस्त्रीधानी तो आंसर क्या आ जाएगा third देखिए इदर markensia is a dioces plant where male sex organ is anthridium and female sex organ is archegonium तो आंसर आ जाएगा third ध्यान लखना यहां globule और nucleule नहीं आएंगे क्यों क्यों क्योंकि यह कारा से related है not markensia तो आंसर आ गया third next अलेंगिक जनन से उत्पन होने वाली संतती होती है देखिए पहला option एक दूसरे के समान लेकिन अपने जनक के समान नहीं यानि की da asexual reproduction में अगर मैं बात करूँ यहां पर माल लीजिये यह यह bacteria है इसमें Asexual reproduction हो रहा है binary Johannwo Sum से जो न्यू प्रोजैनी बनेगी वो प्रोजैनी क्लोन्स होंगी यानि कि वो आपस में तो सिमिलर होंगी ही साती साथ वो किस से सिमिलरिटी सो करेंगी अपने पैरेंट से सिमिलरिटी सो करेंगी तो देखिया एक दूसरे के समान लेकिन अपने जनक के समान नहीं गलत हो गया एस actual production में जो प्रोजैनी बनती है वो आकारी की और आनुवांसिकी दोनों ही रूप में एक दूसरे से समान होती है इसलिए उनको बोलते है clones ये गलत है आकारी की और आनुवांसिक रूप से एक दूसरे के समान लेकिन अपने जनक की सटीक प्रतिया भी है ये बिल्कुल के समान नहीं गलत हो गया तो देखिए अधर दा आफ स्प्रिंग देट आर प्रोड्यूस थ्रो एस एक्चुल प्रोडुक्शन आर आइडेंटी कल टू वन अनदर बट नॉट आइडेंटी कल टू देयर पैरेंट्स मैंने भी आपको बोला कि एस एक्चुल यहां तक तो ठीक है बट इसने क्या लिए लास्ट में नॉट आइडेंटी कल टू देयर पैरेंट्स इसलिए स्टेट्मेंट कैसा हो गया रॉंग हो गया तो आंसर क्या गया हमारा थर्ड नेक्ट देखिए दिए गए जीवों मैंसे किसमें लेंगिक जनन के दोरान आकारी की रूप से समान योगमकों का संलेयन होता है यानि कि विच वन ऑफ दो गिवन और निज मॉर्फोलोजिकली सिमीलर गैमीट्स आर फ्यूज डूरिंग से सिमीलर टाइप के गैमीट्स का फ्यूजन होता है सेक्चुल रिप्रोडक्शन के टाइम पर तो इसको हम क्या बोलते हैं आईसो गैमीट्स टाइप ऑफ सेक्चुल रिप्रोडक्शन और इन गैमीट्स को हम क्या बोलते हैं आईसो गैमीट्स तो ये बनते हैं क्लेडो फोर suffer, answer second next polycarpic पौदों में यानि कि इन पौली carpic plant पहला देखिए पुस्पन बार बार अंत्राल पर होता है यानि कि पौली कारपक plants में आपको पता है कि noi more than one times flowering होती है और इसमें हर साल flowering होती है यानि बार-बार होगा और वो भी अंतराल पर होता है यह बिल्कुल राइट स्टेट्मेंट है अंतर पुस्पन प्रावस्ता नहीं देखी जाती गलत है जब बार-बार फ्लॉवरिंग करेंगे तो दो फ्लॉवरिंग के बीच में यहां पर टाइम पीरेड आएगा जिसको कहेंगे अंतर पुस्पन प्रावस्ता वो होती है लेकिन यहां क्या बोल दिये नहीं गलत है पूर्व प्रजणन और प्रजणन प्रावस्ता के बीच इस पस्ट अंतर देखा जाता है गलर किलियर एंशी आटी में लिखा हुआ है कि इसमें प्री रिप्रोड़क्टिव बदों की मृत्ती हो जाती है गलत जबकि मैंने अभी बोला कई बार फ्लॉवरिंग करते हैं तो ध्यान रखना पॉली कार्पिक प्लांट फ्लॉवर्स फ्लॉवरिंग अकर्स रिपीटेडिवली एट इंटर वल सही है इंटर फ्लॉवरिंग फेज इस नॉट सीन गलत है जब गलत लर गलत वनस नहीं होता मॊरन देन 1 सह रखना है तो इसलिए तर प्लांचर क्या जाएगा This नेक्स्ट कि थै elaborate uncover फिल्लम का काइक प्रवर्ड है यानि की विईजीटेटेव प्रपागै क्ला क्या है ब्जीन का तो ब्रायो फिलम के अगर हम बात करें ब्रायो फिल्लम की जो लीफ होती है उसके लीफ के जो मार्जिन्स होते हैं इन मार्जिन्स पर क्या बनती है यहां पर बढ़ का फॉर्मेशन होता है किसका फॉर्मेशन होता है बढ़ तो लीफ पर बढ़ बनती है इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं लीफ बढ़ यानि की पर्ण कलिका और यही leaf word से आगे चलकर plant का formation होता है तो answer आ जाएगा third नेच देखिए जनन की निम्नमे से किस बिधी द्वारा उत्पन संतती भिन्नता है देखी जा सकती है variation are seen in off spring produced by the witch of the following method of reproduction अब देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर जब a sexual reproduction होता है तब कोई भी वेरियेशन सो नहीं होता लेकिन जब sexual reproduction होगा तो variation बनेगा क्योंकि genetic recombination हो जाता है अब देखिए यहाँ पर अमीवा में दुई विखंडन अगर मैं अमीवा में दुई विखंडन की बात करूं यह ए sexual reproduction का टाइप है तो इसमें कहीं भी वेरियेशन नहीं आएगा पैनी सिलियम में कॉनिडिया यह यहाँ पर भी variation नहीं आएगे केले का प्रकंद अगर प्रकंद की हम बात करें राइजोम और बनाना तो जब राइजोम का formation राइजोम से यहाँ फिर राइजोम से जब न्यू प्लांट बनता है तब भी यहाँ पर क्या होगा कोई भी variation डवलप नहीं होगा लेकिन कारा के बिशम योगमकों का सनलेयन अगर मैं कहूं तो यह राइट है क्योंकि जब बिशम योगमक यानि की हेट्रोगेमिट्स फ्यूज करेंगे एक मेल एक फीमेल तो आपको पता है कि इस टाइम पर सेक्चुल रिप्रोड़क्शन होगा और वेरियेशन आ जाएगा तो इसलिए आंसर क्या आएगा फोर्थ ध्यान लखना इसमें बाइनरी फिजन एसेक्चुल का पार्ट है कॉनदिया пой constru यह पर एवी इसेक्चुल का पार्ट है राइज़ों से भी न्यूप्लांट बनेगा एसेक्चुल जबकि फ्यूजन ओрий तर अब यह सेक्ज़क्चुल रप्रोड में कई हजार गुना अधिक संख्या में पैदा होते हैं तो ध्यान रखना ये गलत स्टेटमेंट दे दिया क्योंकि सेवाल और ब्रायूफाइट में बात करें तो मादा युगमक नर युगमकों की तुलना में कई हजार गुना निर्मित नहीं होते बलकि उल्टा होता है मेल फीमेल गैमीट की तुलना में बहुत लार्ज एमाउंट में बनते हैं तो ये गलत स्टेटमेंट है अगला देखिए सेवाल और ब्रायूफाइट में मादा युगमक नर युगमक के पास बाह माध्यम द्वारा इस्थानांतरित होते हैं ये भी गलत स्टेटमेंट दे दि तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर ये दोनों ही स्टेटमेंट कैसे हैं असरते हैं तो आंसर क्या आएगा फोर देखिए धर इस्टेटमेंट फरस्ट इन एल्गी एंड ब्रायूफाइट्स नंबर ओफीमेल गैमीट्स प्रोड्यूज इस सेवरल थाउजंड टाइम्स एज दिये गए पाद अपने जीवन में केवल एक बार पुस्पन करते हैं यानि की इन मैं से तीन एक बार पुस्पन करेंगे प्लांट बल्कि एक प्लांट ऐसा है जो more than one times flowering करता है तो देखिए all given plants flower only once in its life except one वो हमें select करना है अगर हम triticum estivum की बात करें तो यह triticum estivum नहीं है इस question का आंसर क्यों क्यों क्योंकि triticum estivum यहां पर monocarpic plant है कैसा है monocarpic अगर मैं strobilanthus कुंतियाना की बात करूँ यह भी monocarpic plant है अपने life में only single वार flowering करता है मेंजी फेरा इंडी का इस question का आंसर होगा क्यों क्योंकि यह polycarpic plant है कैसा है यह polycarpic और जो more than one times flowering करता है चुकंदर की बात करें यह बाइनियल plant है दुई वर्सी यह पादाप है लेकिन यह पुस्पन एक बार करता है तो आप कह सकते हैं यह भी इसका आंसर नहीं है तो आंसर क्या गया थर्ड ध्यान रखना यह और टीका मैस्टीवम मोणो कार्पेक है इस्टोविलेंथास कुंतियाना मोणो कार्पेक है सुगर बीट मोणो कार्पेक है जबकि मेंजी फेरा इंडिका तो आंसर आ जाएगा थर्ड ध्यां if 74 देखिए कच्चे नारियल के पानी के बारे में क्या गलत है यानि कि जो tender coconut water होता है उस tender coconut का जो water है उसके वारे में क्या incorrect है देखिए पहला यह तरल भुरून पोस है बिल्कुल सही है यहाँ पर यह कैसा होता है liquid endosperm होता है यह मुक्त केंद्रा की यह भुरून पोस है सही है यह कैसा होता है free nuclear endosperm होता है परिपकुता पर यह कोशी किये हो जाता है यह भी right है at maturity it become cellular बिल्कुल right है यानि कि इसमें क्या होता है जो primary endosperm nucleus होता है अगर यहाँ हम बात करें जब embryo sec में fertilization हो जाता है तो यहाँ बनता है जाइगोट क्या बनता है जाइगोट और यहाँ पर center में बनती है यहाँ पर primary endosperm nucleus और पूरी cell को बोलते है primary endosperm cell इसी primary endosperm cell से बनता है क्या endosperm तो जब liquid type का endosperm free nuclear type का endosperm बनता है तो इस primary endosperm के nucleus में many division होते चले जाते हैं बट इसमें karyokinesis के बाद cytokinesis नहीं होती तो इससे free nuclear division हम कह सकते हैं अब इसके बाद क्या होता है after some time दीरे दीरे इसमें क्या बनने लगते हैं cell का formation होने लगता है तो यह liquid type का endosperm किसमें convert होता चला जाता है cellular type of endosperm में convert होता चला जाता है तो आप देख रहे हैं यह cellular बनना स्टार्ट हो गया तो यह सही है अगला देखिए इसमें इसमें पोसक पदार्थ पूर तहा अनुपस्तित होते हैं यह एक डम गलत है अगर मैं endosperm की बात करूं तो endosperm nutrient से rich होता है क्योंकि उसको developing embryo को nutrition provide करना होता है तो ध्यान रखना nutrients are completely absent in it गलत है यही हमारा answer आ गया जो wrong statement दे रखा है answer आ गया fourth next कि नीचे दी गई सूची में कितने पादा ब्रूण पोसी बीज रखते हैं यानि कि endospermics या albuminus seed को कौन-कौन मतलब कितने plants के पास है तो देखिए अगर इसमें कहें धान के पास होगा endospermics seed नारियल के पास होगा सरसो फैवेशी का मेंबर सरी ब्रैसी केसी का मेंबर है इसमें नहीं है और केड इसमें नहीं है क्योंकि यह non-endospermics है मुमफली non-endospermics है मक्के में होगा सैम नहीं है सोया भी नहीं है और ज्वार होगा यानि कि कितने आंसर आ गए फोर तो ध्यान रखना इसमें पैडी आ जाएगा कोकोनट आ जाएगा इसके अलावा मेज आ जाएगा और सौरगम आ जाएगा बाकि किसी में यहां पर endospermics seed नहीं है आंसर क्या आ गया second नेक्ट देखिए निम्नमैसे कौन प्रारूपिक आबरत बीजी प्राक उसका गुण नहीं है यानि कि टिपिकल जो एंजियो इसका फीचर नहीं है पहला देखिए यह है चार लगू बीजानू धानी यो युक्त होता है बिलकुल सही है टिपिकल जो एंथर होता है वो कैसा होता है वो बाई लोब्ड ऐंड टेट्राइस्पॉरेंजिएट होता है यानि कि चार लगू विजानू धानी पाई जाती है तो देखिए फौर माईक्रो इस्पॉरेंचियं है यह है पुनतन्तू के दूरस्ट सिरे पर इस्थेत होता ह बिल्कुल सही है अगर मैं पराकोष की बात करूँ तो पराकोष कहां प्रजेंट होता है यानि की एंथर वो फिलामेंट के डिस्टल एंड पर प्रजेंट होता है यह इस्टेमेंड है इस्टेमेंड में अगर मैं बात करूँ क्या प्रजेंट होता है फिलामेंट फिलामेंट में दो end होते हैं ये जो कहां present है थैले मस के पास में present है इसको कहेंगे proximal end समीपस्त स्रा जबकि दूसरा end कौन सा है डिस्टल end इसको हम बोलते हैं दूरस्त स्रा इसी दूरस्त स्रे पर क्या present होता है एंथर तो ये बिल्कुल सही है अगर मैं एंथर की बात करूं इस एंथर के अंदर क्या present होती माइक्रोस्पोर इंजियम जिसके अंदर क्या बनता है माइक्रोस्पोर का formation होता है इसलिए साइट ओफ माइक्रोस्पोर है परिपक्वता पर जब यह स्पुटत होता है तब यह प्रतेक पाली में चार पराग पुटी रखता है यहाँ पर ध्यार रखना जब एंथर मैच्यूर होता है तो चार पराग पुटी इसमें नहीं पाई जाती यह स्ट्रेमेंट गलत है बिल्कुल क्योंकि four वो भी each lobe के अंदर गलत है तो answer क्या गया हमारा fourth next जैसे ही पराकोस परीपक को तथा निर्जली क्रत होता है तब लगू भी जानू यानि कि अगर माइक्रोस्पोर के formation की बात करें तो यहां देखिए पॉलन मदर सेल में जब मियोसिस होता है तो मियोसिस से कितने माइक्रोस्पोर बनते हैं four माइक्रोस्पोर बनते हैं जो आपस में अटेच कंडिशन में होते हैं इसको बोलते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड या लगू भी जानू चतुस्क अब देखिए ये लगू भी जानू चतुस्क जब आपस में सेपरेट होंगे कब जब एंथर कैसा होगा मैच्योर एंड डी हाइड्रेटेट होगा तो इसकेस में चारों के चारों माइक्रोस्पोर एक दूसरे से क्या हो जाएंगे अलग हो जाते हैं तो देखिए चतुस्क निर्मित करते हैं क्या निरजली करण के बाद चतुस्क निर्मित किया गलत है वो तो पहले बना हुआ परिपक को नर योगमा कोदवेद निर्मित करते हैं गलत यह जो यहां पर आपको दिख रहा है इसको बोलेंगे immature pollen grain क्या कहेंगे immature pollen grain जब कि यह क्या कह रहा है परिपक गलत है एक दूसरे से अलग हो जाते हैं तो आप देख रहे हैं कि इसमें जो micro spore है वो एक दूसरे से क्या हो गए डिसोसीएट हो गए अलग हो गये लगू भी जानू धानिया निर्मित करते हैं गलत जब कि यह Micro Spore Formation की Process लगू वीजानु धानी में चल रही होती है तो आप ये कह सकते हैं कि लगू वीजानु धानी का निर्माड ये नहीं करेगा तो ध्यान लखना एक दूसरे से क्या हो जाएंगे Dissociate हो जाएंगे बाकि ये कोई काम नहीं करेगे Answer आगया 3rd निमनलेकित में से कौन अर्ध सूत्री विभाजन का प्रदी निदेत्व करता है यानि कि इन में से किस Process के Time पर Meiotic Division होता है तो देखिए प्राथमिक ब्रून पोस कोशिका से ब्रून पोस निर्माड ये गलत है क्योंकि अगर मैं Primary Endo Sperm Cell से Endo Sperm Formation की बात करूँ तो इस Time पर होता है माईटोसिस कौन सा होगा माईटोसिस क्योंकि Primary Endo Sperm Cell की प्लोईडी होती है 3N और Endo Sperm की Each Cell की प्लोईडी 3N तो 3N 3N यानि की माईटोसिस ये रोंग है अमीवा में दूई विखंडन, दूई विखंडन के टाइम पर भी यहाँ पर मियोसिस नहीं होता लगू बीजाणू जनन, ये Correct answer है लगू बीजाणू जनन के टाइम पर मियोसिस होता है युगमनच से भूरून निर्माण ये भी गलत है क्योंकि यहाँ पर माईटोसिस होगा तो ध्यान लगना इसमें Endo Sperm Formation के टाइम पर नहीं होगा क्योंकि उस टाइम पर क्या होगा? माईटोसिस चलता है, Binary Fission के टाइम पर नहीं होगा माईक्रोस्पोरोजेनेसिस इस टाइम पर होगा मियोसिस और Embryo Formation के टाइम पर भी नहीं होगा आपको पता है माईक्रोस्पोरोजेनेसिस क्या है? प्लांट के अंदर यानि कि जो फ्लॉवरिंग प्लांट से हैं माइक्रो स्पोर मदर सेल या पॉलन मदर से स्पोरिक मियोसिस के बाद हेपलोईड या अगुडेट माइक्रो स्पोर के फोर्मेशन की प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं लगू बीजाणू जनन कहते हैं तो आंसर क्या गया इस कॉश्चन का थर्ड next देखिए आवरत बीजी में तीन कोसि की ये पराग कर में होती है जानि कि जो एंजियो इसफर्म प्लांट है उन एंजियो इसपर्म प्लांट में 3-celled pollen grains के अंदर क्या-क्या होता है तो देखिए अगर मैं 3-celled pollen grains की बात करूं तो इस 3-celled pollen grains में एक तो होता है vegetative cell कौन सी cell होती है vegetative cell इसी को हम बोलते हैं दूसरा नाम tube cell और दूसरा होता है इसमें दो male gamete क्या होते हैं दो male gamete अब देखिए दर एक काईक कोशी का ठीक है एक काईक कोशी का और दो नरी उगमक और दो नरी उगमक बिल्कुल सही है पहले ही आंसर आ गया इसका फिर भी और देखिए दो काईक कोशी का है गलत है कितनी काईक कोशी का है एक काईक कोशी का और दो जनन कोशी का यहाँ कोई जनन कोशी का नहीं है बलकि क्या है नरी युगमक है तीन का एक कोशी का गलत है आंसर क्या आगया फर्स्ट देखिए अवेजीटेटिव सेल एंड टू मेल गैमीट्स इसके लावा यहाँ कोई भी सेल नहीं है तो आंसर आगया वन नेक्स देखिए कौन सा सही सुमेलित है यानि की करेक्ट मेच पेयर कौन सा है तो देखिए फर्स्ट बाह चोल पैक्टो सेलुलोज की बनी होती है गलत है जबकि अगर हम पॉलेन ग्रेंज के एकजाइन की बात करें तो एकजाइन पैक्टो सेलुलोज की नहीं बनी होती बलक कि अंतह चोल बनी होती है पेक्टो सेल्यूलोज की यानि कि यह अलग एक्सचेंज करके दे रखे हैं नेक्ट देखिए रिप्रोडक्टिव स्वरी जन्रेटिव सेल यानि कि जनन कोशिका अब देखिए अगर मैं जनन कोशिका की बात करूं तो बड़ा आता था अनियमित आक में खाट दे बंडार रखती है यह बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखा है करेक्ट मैचिंग दे रखी आंसर आजाएगा फोर्थ ध्यान रखना यह जो वेजी टेटिव सेल है इसमें लार्ज एमांट में फूड मटेरियल स्टोर होते हैं तो यह बिल्कुल सही स्टेटम की बात करें तो इसका एक और नाम है इसको बोलते हैं ओवियूल या बीजान्ड तो आंसर क्या जाएगा फर्स्ट निम्न मैंसे कौन सा बीजान्ड का आधारी ये भाग है बेसल पार्ट देखिए अगर मैं बेसल पार्ट की बात करूँ तो वो होता है चला जल एंड या चला जा तो इसमें देखिए आंसर क्या जाएगा फोर्थ निभाग निम्न मैंसे कौन सा आबरत बीजी में मादा योगमकोदवित की सबसे बड़ी कोशी का है यानि की फीमेल गेमीटोफाइट की सबसे बड़ी कोशी का एंजी इस पर मैं कौन सी है तो देखिए अगर मैं ओवियूल का स्ट्रक्चर बनाऊं जैसे माल लीजी ये ओवियूल क इस्ट्रक्चर है flush कर देखिए ये और इन्दर ली कि यहां पर क्या होता माइक्रोव है की तरहर क्रव क्रवेशियंट होता है दो सिनर्जिट सेल ये दोनों क्या है सिनर्जिट सेल जब कि ये क्या है ये एग सेल है दूसरी तरफ चला माइक्रो पाइल एंड से दूसरी तरफ प्रजेंट होती है तीन सेल जिसको हम बोलते हैं एंटी पोडल सेल जब की बीचों बीच एक बड़ी कोशिका होती है जिसको हम बोलते हैं सें जंद्रिय कोशी का आंसर आ जाएगा थर्ड सेंट्रल सेल नेक्ट देखिए 84 एक प्रारूप एक आबरत बीजी भून कोस निम्न से बना होता है यानि कि टिपीकल एंजी इस पर में जो एंब्रियो सेक है वो किससे बना होगा देखिए अभी मैंने इससे पहले आपको फिगर बता है इसमें देखिए यहां अगर मैं बात करूं तो ये एंब्रियो सेक कितने सेल्ड स्ट्रक्चर है एक दो तीन चार पांच छे और एक बड़ी कोशी का साथ यानि की सैबन सेल्ल यहाँ साथ कोशी की यह सन्रचना है लेकन इसमें केंद्रक कितने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, तो इनको हम कैसे लगते हैं, तो इस माइक्रो पाइल एंड पर कितने केंद रख हैं, तीन और दो सेंटर में, और फिर दूसरे एंड पर कितने हैं, तीन नूकलियस, तो देखिए अब, पहला होसन देखिए, साथ कोसी की है, ब की, जिनमें केंद रख, तीन, दो, तीन ब्यवस्ता में ब्यवस्तेत होते हैं, बिल्कुल सही है, तो आप कह सकते हैं, कि टिपीकल एंग्यो स्पर्मिक, जो एंब्रीयो सेक है, वो सेविन सेल्ड है, और इसमें, नूकलियस, थ्री, प्लस, टू, प्लस, थ्री के, 85 देखिए, बीजांड दौरिये स्रे पर सहाय कोशी का विसेश कोशी की स्थुलर रखती है, जिसे कहते हैं, देखिए, अगर मैं एंब्रीयो सेक के स्ट्रक्चर की बाद करूँ, तो एंब्रीयो सेक के स्ट्रक्चर में, यहां पर क्या प्रजेंट होता है, सिनर्जिट सेल्स प्रजेंट होती है, यह बीच में यहां सेंटल, यह एक सेल है, तो इस सिनर्जिट सेल्स में क्या होता है, यहां पर सेल्यूलर थिगनिंग होती है, इस थिगनिंग को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, यहां पर फिली फॉर्म एपरेटस यहां का निर्देशित करता है तो आंसर आ गया सेकेंड अगर अगर देखिए 86 निमने लिखित में से सही कतनों का चैन कीजिए देखिए दुई लिंगासरी पौदों में सजात पुस्पी परागन हो सकता है बिल्कुल सही है यहाँ पर अगर मैं बात करूं मोनो सीयस प्लांट में सजात पुस्पी परागन हो सकता है देखिए अगर मोनो सीयस कंडीशन की बात करें तो मोनो सीयस कंडीशन का मीन्स होता है एक ही प्लांट पर बहुत सेक्स औरगन की प्रजेंस अब यहाँ फ्लॉवरिंग प्लांट में मोनो सीयस कंडीशन में दो यहा जाएंगी कौन-कौन सी में भी यहां पर अगर मैं बात करूँ एक ही फ्लॉवर है जिस पर क्या प्रेजेंट है मेल और उसी पर क्या है फीमेल प्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट है यानि कि हम कह सकते हैं फ्लॉवर कैसा है बाई सेक्च्वल फ्लॉवर है तो अगर किसी पर बाई सेक्चिवल फ्लॉवर प्रेजेंट है तो आप क्या कह सकते है कि वहाँ पर मोनोसीस कंडीशन है प्लन में दूसरी अगर मैं बात करूँ इसमें यूनि सेक्च्वल मेल फ्लॉवर और यूनि सेक्च्वल फीमेल फ्लॉवर अगर अलग है लेकिन वो एक ही प्लांट कैसा हो जाएगा मोनोसियस क्लियर तो आप कह सकते हैं दोनों ही कंडिशन मोनोसियस है अब माल लीजे यहां पर इस बाइसेक्शुल फ्लॉवर लगा हुआ है बाइसेक्शुल में यह फीमेल पार्ट और यह मेल पार्ट यानि की एंथर अब इस एंथर से पॉलें ग गैमी हो सकती है बिल्कुल हो सकती है यहां भी अगर मैं बात करूँ मेल से कहां चले जाए इंथर स्वरी पॉलें ग्रिन फीमेल के पास तब भी हो सकता है जिटेनो गैमी तो यह राइट स्टेटमेंट है दूसरा देखिए एक लिंगासरी पौधों में केवल पर निसेचन ही संबब है अगर मैं एक लिंगासरी पौधे की बात करूँ तो एक प्लांट पर मेल होगा जबकि दूसरे पर फीमेल होगा इस कंडिशन में यहां पर आप देख रहे हैं ना तो जिटेनो गैमी पॉसिबल है ना ही सेल्प पॉलीनेशन यानि की ओटो गैमी पॉसिबल है ओनली और ओनली क्या होगा जीनो गैमी यानि की पर निसेचन तो इन डायोसियस प्लांट ओनली जीनो गैमी इस पॉसिबल बिल्कुल राइट है नेच देखिए एक लिंगासरी पादपों में एक ही पादप पर दोनो प्रकार के एक लिंगी पुस्प उपस्थित होते हैं गलत है यहां मैंने भी आपको उताया एक लिंगासरी पादप की कंडीशन यह होती है जिसमें एक पादप पर केवल क्या होगा यहां पर एक ही सेक्स ओर्गन होगा जब यहां क्या लिग दिया दोनों तो आप कह सकते हैं डायोसियस प्लांट में यूनी सेक्चुल टाइप कि बोथ फ्लावर सेम प्लांट पर नहीं होते अगला देखिए दुई लिंगासरी पादप है यानि कि मोनोसियस प्लांट है तो वहां पर जीनोगेमी बिल्कुल पॉसिवल हो सकती है जबकि यहां लिग दिया संभव नहीं है गलत हो गया अनुनमील लिता स्वयोगमन को र कि बोकती है गलत जबकि मैं कह सकता हूँ क्लिश्टोगेमी ऑटोगेмы को रोकती नहीं है बलकि बढ़ाती है इस टेटमेंट गलत है और मोन xem में जीनोगेमी नौट possible बलकी हो सकती है ध्यान रखना ये भी statement गलत तो पूझा क्या है correct statement कौन कौन से हैं first और second तो answer आजाएगा first next देखिए 87 निमन मैंसे कौन सा गलत मिलान है एम और फो फैलस इसमें कीट परागन होता है सही है एम और फो फैलस में एंटोमोफिली होती है बिल्कुल सही एम और फो फैलस जिसका flower six feet tall होता है छे फोट लंबा होता है लगबग और तो उसमें insect इंटर करते हैं उनको रहने के लिए वहाँ place मिलता है युक्का कीट परागन ये भी सही है यानि कि अगर मैं युक्का की बात करूँ तो इसमें एंटोमोफिली होती है सेम कंडीशन यहां भी है वैलस नेरिया जल परागन होता है बिल्कुल सही वैलस नेरिया की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है जल की सतह पर परागण आजाते हैं और वही पर बढ़ती कागर आकर यहां पर क्या होता है परागण की क्रिया होती है आई कॉर्णिया जल परागण गलत है अगर मैं आई कॉर्णिया की बात करूँ इसमें जल परागण नहीं होता बलकि कीट यहां आप कह सकते हो एर पॉलिनेशन हो सकता है तो यह गलत है आंसर आगया फोर्थ नेक्स्ट निम्न मैं से कौन वायू परागण के लिए अनुकूलन नहीं है अब देखिए एनीमो फिली के लिए अडप्टेशन नहीं है तो देखिए पहला बहतर अनावरत पुंकेशर की उपस्तिती यह तो यहां पर अनुकूलन है अडप्टेशन है प्रजैन्स ओ वेल एक उपर की ओर होते हैं एक्सपोजड कंडीशन में अक्सर एक अंडा से में एकल बीजांड उपस ते बिल्कूल राइट है यह भी इसका अडप्टेशन है प्रजैन्स ओफ सिंगल ओविल इन ओवरी चिपचिपे पराकण यह गलत है ज्यान रखना क्यों क्योंकि एयर पॉली इंसेक्ट पॉली नेशन में चिपचिपे पराकण बनते हैं बड़ा और अक्सर पिक्षबर्गती का अगर सही है लार्ज और ओफन फीदरी स्टिग्मा सही है तो इसका आंसर आ जाएगा इस्टिकी पॉलें ग्रेन थर्ड आंसर नेक्ट देखिए निमनलिकित में से कौन सा पुस्प से पराग करताओं के लिए पुरुसकार नहीं है यानि कि जो परागन करता है उनको पुस्प से क्या उपहार नहीं मिलता उपहार के रूप में से क्या एक नहीं मिलता देखिए मकरंद यानि की नेक्टर बिलकुल मिलत है पर जीवियों से सुरक्चा यह नहीं मिलती ध्यान रखना कभी भी यह पैरा साइट से प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करता पराग कन बिल्कुल पॉलें गिरिन मिलते हैं अंडे देने के लिए इस्थान बिल्कुल सही है जैसे एम और फैल एम और फो फैलस एंड यक् आपको पता है त्री संलेयव में क्या होगा तो यह जो एम्ब्रियो सैख है इस एम्ब्रियो सैक के अंदर ये एक सिनर्जीट ये एक एक सेल है एक सेल में डूसे के साथ मुलकीव साथ तो यहां कितने nucleus fusion कर रहे हैं तीन इसलिए इसको बोलते हैं triple fusion तो देखिए यहां पर एक तो हो गया male gamit जबकि दो polar nucleus तो देखिए एक मादा युगमक गलत है एक नरी युगमक और दो धुर्विय केंद्रकों का सही है दो नरी युगमक गलत है एक नरी युगमक और एक धु सकते हैं one male gamit and two polar nuclei का fusion ही क्या होता है triple fusion आंसर सेकेंड निसेचन के बाद भून पोस का विकास होता है तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन एंडोस्पर्म डवलफ स्परॉम मैंने भी आपको बता है था कि primary endosperm cell development करके बनाती है endosperm तो आप कह सकते हैं किस से डवलफ होगा endos sperm primary endosperm cell से answer second चलिए next discuss करते है 92 देखिए दर निमने लिखित मैंसे कितने दूई बीज पत्री पौध है आप रूण पोसी ये बीज उत्पन करते हैं यानि कि डाइकॉट भी है और non endospermik भी देखिए दर अरंडी अगर मैं बात करूँ ये डाइकॉट तो है लेकिन इसमें endospermik seed बनते हैं तो ये गलत हो गया मटर डाइकॉट है non endospermik seed sam dicot non endospermik चना डाइकॉट non endospermik ग्यहूँ गलत क्योंकि monocot है चाबल monocot है orchid monocot है तो answer क्या जाएगा हमारा first देखिए दर how many of dicot plants produce non endospermik seed कास्टर डाइकॉट है बट endospermik सीट है गलत पी आ जाएगा बीन आ जाएगा ग्राम आ जाएगा वीट राइस और्किट गलत आंसर आ जाएगा हमारा first दूई निशेचन में क्रमसा कितने योगमक और अगुनित केंदरक सामिल होते हैं देखिए डवल fertilization का मतलब है fertilization दो बार होना तो अगर एक embryo sec में दो बार fertilization होता है इसको हम बोलते हैं दूई निशेचन या डवल fertilization तो इसमें क्या होगा सबसे पहला जो main fertilization होता है उसमें एक male gamete plus one female gamete यानि की egg cell मिलता है तो यह दोनों क्या है gamete है और क्या बन जाता है जाइगोट तो यह पहला fertilization हुआ इसको true fertilization बोलते हैं दूसरे type में क्या होगा male gamete plus two polar nuclei participate करेंगी और क्या बन जाएगा तीन nucleus हैं तो इससे बन जाएगा primary endosperm cell अब देखिए दर कितने युगमक बोला है तो युगमक कितने होगा double fertilization में male egg और यह male कितने gamete हो गए तीन कि नेक्स्ट क्या पूचा है ऑगोनित केंदरक कितने हो गए एक अगोनित केंदरक दो तीन चार पांच टोटल कितने हो गए है पलॉइड nucleus कितने हो गए पांच तो देखिए दर कि दो युगमक गलत है दो युगमक गलत है तीन योगमक और पांच केंद्रक सही है आंसर आजाएगा थर्ड तीन योगमक और तीन केंद्रक गलत है आंसर क्या आजाएगा थर्ड थरी गैमीट्स एंड फाइब नूकलियाई नेक्स देखिए आबरत बीजी ब्रूण में कितने बीजपत्र होते हैं आपको पता है एंगियो इस्पर्म प्लांट्स के अंदर दो टाइप के प्लांट इंकलूड हैं कौन-कौन से एंगियो इस्पर्म में आते हैं मोनो कॉट और दूसरे आते हैं डाइकॉट के अंदर वन कॉट इलेडन होता है डाइकॉट के अंदर टू कॉट इलेडन होते हैं अब यहां कोई यह बोला है नहीं कि मोनो कॉट है डाइकॉट है तो देखिए दर तीन कभी नहीं होते चार कभी नहीं होते छे कभी नहीं होते यहां त घास परिवार में कार्यात में बीच पत्र क्या कहलाता है इन ग्रास फेमिली फाउंड कोटिलेडन फंक्शनल कोटिलेडन इस कॉल्ड एज देखिए अगर मैं ये ग्रास फेमिली के मेंबर्स की बात करूँ यानि कि ये मोनो कॉट है और इनके अंदर जो फंक्शनल ते लम आंसर क्या जायगी मैं एप्सिस्ट में karşद का परी बुरूंड को स्केवाटा यानी कि ऐसे शीट जिसमें परी बुरू परी ब्रूरूर पॉंस पाया जाता है ऐसे BBQ बोलते हैं परी बूरूर पोसी बीज या पैड़ी पैरी इस्पर्मिक सीड तो ध्यान रखना पर्सिस्टेंट न्यूस इस कॉल ड़ाइस पैरी स्पर्म और पैरी स्पर्मिक कंटेनिंग सीट्स आर फाउंड इन बीट एंड ब्लैक पैपर आंसर आ सेकंड चुकंदर और काली मिर्च में पाए जाता है आंसर सेकंड नेक्स्ट पराग कंकी जनन कोशिका के लिए सही कथन का चैन कीजिए यानि की जनरेटिव सेल्स के बारे में हमें देखना है बड़ा आकार में बड़ा प्रचुर मात्रा में भोजन का भंडार है गलत यह एक बड़ा अनियमे ताकार का केंदरक रखती है गलत यह सगन कोशी का दरब से तरकुनमा होती है सही यह आंसर सही है यह दो नर्यूगमकों को जनम देने के लिए अर्द सूत्री विवाजन करती है गलत है जनरेटिव सेल हैपलोईड होती है और हैपलोईड में मियोसिस नहीं 98 पराग कोस भित्ती की कौन सी परत अलपायू होती है यानि कि जो पराग कोस है वो उसमें अगर हम देखें चार भित्ती यह पड़ते पाई जाती है एपीडरमेस एंडो थीसियम उस से अंदर मिडल लेयर और सबसे अंदर टेपीटम तो यहां अगर मैं बात करूँ यहां पर कि सौट लिब्ड कौन सी होती है यहां पर मानी जाती है एंडो थी सुरी यह मिडल लेयर आंसर क्या जाएगा थर्ड कि चलिए नेच्ट कॉस्टन डिसकेस करते हैं 99 निमनलखत मेंसे कौन सा गलत कथन है तो देगिए कौम एलाईना वीओला और ऑग्सेल इसमें अनुनमीले पुस्प अनुनमीले परागनी पुस्प नहीं होते गलत है क्यों क्योंकि यहां पर अगर मैं क्लिष्टोगेमस के साथ साथ चैस्मोगेमस फ्लॉबर होते हैं लगनिया लग दिया कि चैस्मोगेमस नहीं होते यह स्टेटमेंट हो गया गलत तो हमारा आंसर क्या गया फिर फिर भी देख लेते हैं यहां पर और इस्टेटमेंट है यानि कि सेल्फ इनकमपेटिबिलिटी में जो पॉलन ग्रेंस है उनके जर्मीनेशन को इस्टिगमा पर रोका जाता है यह बिलकुल सही स्टेटमेंट है इस्ट्रोविलेंथस कुंतिया ना एक बहु वर्षी मोनोकार्पिक प्लांट है बिल्कुल सही है 12 इयर्स तक लिविंग रहता है और एक ही बार फ्लॉवरिंग करता है यानि कि आप कह सकते हैं मोनोकार्पिक भी है और पेरीनियल बिल्कुल राइट है सभी पुस्पिय चक्र फिजियो लॉजिकल रियक्शन के तुरू जो सेल्फ पॉलेंग्रेंज होते हैं उनको इस्टिग्मा पर प्रिवेंट कर दिया जाता है जर्मीनेशन से रोक दिया जाता है तो आंसर क्या जाएगा इसका फर्स्ट चलिए नेक्स्ट कोश्चन अंडेट नंबर गलत तरीके से जोड़े गए समू का चैन करें यानि कि यहां पर इनकरेक्टली मेंच पेर हमें देखना है टेपीटम की बात करें सबसे आंत्रिक और पोसक परत है बिल्कुल राइट है यहां अगर टेपीटम की बात करें इनर मोस्ट और न्यूटिटिव लेयर अंतस थीसियम में कैलोज बेंड जैसे होते हैं बिल्कुल सही है जैसे समुद्री गराग्ний की बात करों जोसते हैं तो जोस्तर में क्या उते हैं और इसा लीजी में नहीं होता अगर मैं यहां पर बात करूँ कास्टर सीड की, तो कास्टर सीड में माईक्रोपाइल एंड के पास जो कुछ रीजन होता है वो कैसा हो जाता है, वो थोड़ा सा ब्रौडर हो जाता है, एक आउट ग्रोथ बन जाती है, उसी को बोलते हैं केरन कल तो यहां पर आंसर क्या जाएगा फॉर्थ तो यहां आपने कॉस्टन डिसकस किये जो फिप्ट पार्ट टेस्ट के तो आई ओप आपने बहुत अच्छा किया होगा थैंक यू